Hello students, I am Neeraj Chasta, team physics CLC Sikar, दंगल04 physics paper solution में आप लोग का स्वागत करता हूं। तो बायोकेम डीटीएस, फिजिक्स इको और DCM के बाद हम लोग आखिरी पड़ाव में हैं और हम लोग के हम डेली मेजर पेपर्स के थ्रू गुजर रहे हैं और एग्जाम हमारा बहुत ही पास में है। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और आज का पेपर भी आपका बहुत अच्छा हुआ होगा। ठीक है, तो हम पेपर सॉल्यूशन करेंगे जिसमें पेपर में आपके पास दो सेक्शंस है। एक सेक्शन ए है जिसमें 35 क्वेश्चंस है और वो सारे कंपलसरी क्वेश्चंस है, और सेक्शन बी है जिसमें हमारे पास 15 क्वेश्चंस है जिसमें से आप लोग को 10 क्वेश्चंस अटेंड करने हैं। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं आपका पेपर जो है वो बहुत अच्छा हुआ होगा और चलते हैं अपन सॉल्यूशन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 सेक्शन ए क्या बोलता है? A point charge is kept at the centre of metallic metallic spherical shell, then किसी एक खोखले धात्विक गोले के केंद्र पर एक बिंदु आवेश रखा गया है तो ठीक है, तो क्या प्रभाव होना है या क्या इफेक्ट बनना है वो देखेंगे। तो let us consider हमारे पास एक मेटेलिक स्फेरिकल, स्फेरिकल शेल है, ये अपने पास मेटेलिक स्फेरिकल शेल या इसको अपन बोलते हैं खोखला धात्विक गोला, और इसके सेंटर पर हमारे पास क्या रखा हुआ है, एक चार्ज रखा हुआ है। मैं उस चार्ज को बोलता हूं लेट्स से ये प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है। ठीक है, तो ये मेटेलिक स्फीयर है, उसकी वजह से इसकी जो इनर लेयर रहेगी, इनर लेयर पर इस पर क्या चार्ज इंड्यूस होगा, माइनस क्यू, और इसकी जो आउटर लेयर रहेगी उस पर चार्ज क्या इंड्यूस होगा, प्लस क्यू। तो अपने को जो ऑब्जर्वेशंस दिए हुए हैं वो क्या क्या है, electric field outside the sphere is zero. यहां पर क्या बोला हुआ है, गोले के बाहर वैद्युत क्षेत्र क्या होगा, जीरो होगा। तो गोले के बाहर मैं ऑब्जर्वेशन पॉइंट लेता हूं, ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट अगर मेरे पास है तो यहां पर फील्ड इंटेंसिटी हम लोग को जो मिलेगी, अगर वैसे तो हम लोग फील्ड इंटेंसिटी के एक्सप्रेशंस के अकॉर्डिंग भी इसको देख सकते हैं, बट अगर अपन यहां पर बात करें तो मैं गाउस लॉ के अकॉर्डिंग चलता हूं, तो यहां पर मैं एक गाउसियन सरफेस कंसिडर करूं जिस पर ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट अपना आ रहा है। ठीक है, ये अपने पास एक स्फेरिकल गाउसियन सरफेस है और गाउस लॉ क्या बोलता है, इंटीग्रेशन अपने पास क्या रहेगा, E vector dot ds vector that will be equals to sigma q charge enclosed upon क्या रहेगा, एप्सिलॉन not. ठीक है, तो इस गाउसियन सरफेस में आने वाला टोटल चार्ज कितना रहेगा, plus Q minus Q plus Q, ये दोनों कैंसिल कर देंगे और यहां पर क्या बनेगा, प्लस क्यू। तो सिग्मा क्यू कितना बन रहा है तुम्हारा, प्लस क्यू बन रहा है, जिसके अकॉर्डिंग अपन देखें कि ये टर्म जीरो नहीं हो रही है। तो अगर आप यहां पर देखोगे तो ई भी जीरो नहीं होगा, ई जीरो नहीं होगा, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया है, गलत हो गया है, आपको बाहर फील्ड इंटेंसिटी मिलेगी। आप बेसिक एक्सप्रेशंस के अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं, बट ये इसका ट्रू एक्सप्लेनेशन रहेगा कि चार्ज एनक्लोज्ड गाउसियन सरफेस के लिए क्या है, जीरो नहीं है। ठीक है, electric field inside the sphere is zero. Inside the sphere की बात करते हैं तो इनसाइड स्फीयर हमारे पास ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट ले लेते हैं और यहाँ पर अपन गाउसियन सरफेस कंसीडर करते हैं। तो इस जगह पर गाउसियन सरफेस की अगर अपन बात करें तो फिर से इस गाउसियन सरफेस के अंदर चार्ज एनक्लोज जो है वो जीरो नहीं है, हमारे पास कुछ ना कुछ अपने को चार्ज यहाँ पर मिल रहा है। ठीक है, चार्ज है हमारे पास। ठीक है, तो फिर से यहाँ पर चार्ज एनक्लोज जीरो नहीं है तो यहाँ पर फील्ड इंटेंसिटी भी क्या होगी, जीरो नहीं होगी। तो electric field inside the sphere is zero, तो ये भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। Next, net induced charge on the sphere is zero. गोले पर कुल प्रेरित आवेश शून्य होगा, तो गोले पर कुल प्रेरित आवेश की बात करें तो कुल नेट क्यू इंड्यूस की अगर अपन बात करेंगे तो ये कितना है, प्लस क्यू, और ये क्या है अपने पास, माइनस क्यू, जिसके अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो सिंपल हमारे पास पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करें, electric potential inside the sphere is zero, तो इस चार्ज की वजह से यहां पर आपको पोटेंशियल मिलना ही है, that will be K Q upon R. तो ये भी स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर रहेगा अपने पास third, net induced charge will be zero, या गोले पर कुल प्रेरित आवेश क्या रहेगा, शून्य रहेगा। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर टू पर। Question number two, question number two क्या बोल रहा है हम लोग को, ये बोल रहा है कि सिचुएशन क्या है, two protons A and B are placed in between the two, two plates of parallel plate capacitor charged to a potential difference V as shown in figure. The forces on two protons are FA and FB. Then यहाँ पर चित्र में दो प्रोटॉन जो है वो अपने पास इस समांतर प्लेट संधारित्र जिसका, जिसको विभवांतर V द्वारा आवेशित किया गया है उसमें इन स्थितियों पर रखे गए हैं। इन दोनों प्रोटॉन पर लगने वाला फोर्स या इन दोनों प्रोटॉन्स पर लगने वाला बल क्या रहेगा, इनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये अपने पास कितना है, ये अपने पास रहेगा, ये पोटेंशियल डिफरेंस V दिया हुआ है। हम लोग जानते हैं कि अगर अपन पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात करें तो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में इन दोनों लेयर्स की वजह से, इस पॉजिटिव लेयर की वजह से फील्ड इंटेंसिटी इधर की तरफ that will be sigma upon कितना रहेगा अपने पास टू एप्सिलॉन not, और इस नेगेटिव लेयर की वजह से फील्ड इंटेंसिटी वो भी किधर रहेगी, इधर की तरफ रहेगी, that will be sigma upon क्या रहेगा टू एप्सिलॉन not. अगर अपन नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो net electric field will be equal to sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught, that will be sigma upon कितना हो जाएगा एप्सिलॉन not. ठीक है, this electric field between the capacitor plates is uniform, ये एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा। ठीक है, उस केस में अभी अपने पास दोनों प्रोटॉन्स है और उन पर लगने वाला फोर्स जो रहेगा that will be F is equals to क्या रहेगा हमारे पास क्यू ई, और चार्ज प्रोटॉन है और इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे पास क्या है, यूनिफॉर्म है, तो दोनों प्रोटॉन्स पर फोर्स क्या लगेगा, सेम लगेगा। तो यहां पर अगर अपने को देना है तो इस पर भी जो फोर्स रहेगा that will be in the proton है, that will be in direction of electric field F A इधर की तरफ, और ये भी प्रोटॉन है, इस पर भी जो फोर्स रहेगा that will be in the direction of electric field that will be F B, और दोनों का मैग्नीट्यूड क्या, दोनों क्या रहेंगे, सेम रहेंगे, because charge is same and electric field is equal. तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड is uniform, तो हमारे पास रिजल्ट क्या हो जाएगा, F A will be equal to F B. Question number two, answer number क्या रहेगा हमारे पास टू। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये बोल रहा है in common emitter configuration the input characteristics of transistor is the variation of. उभयनिष्ठ उत्सर्जन विन्यास में ट्रांजिस्टर का निवेशी, निवेशी अभिलाक्षणिक वक्र निम्न के मध्य होता है। ठीक है, कॉमन इमिटर की कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो कॉमन इमिटर कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, emitter is common between input and output. ये रहा हमारे पास इमिटर, इनपुट अप्लाई, अप्लाई होगा कॉमन इमिटर में बेस पर, this is base, this is emitter and this will be collector. ठीक है, तो हमारे पास सिचुएशन क्या रहती है इनपुट कैरेक्टर या कॉमन इमिटर की क्या बात करें तो कॉमन इमिटर में इनपुट हमेशा किस किस पर अप्लाई होगा, बेस और इमिटर के बीच में इनपुट अप्लाई होगा। बेस इमिटर क्या रहेगा हमारे पास, इनपुट सेक्शन। और उसी जगह पर अगर अपन कलेक्टर और इमिटर की बात करें तो ये क्या रहेगा हमारे पास, आउटपुट सेक्शन। हम लोग को यहां पर बात करनी है इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए। ठीक है, कभी भी ट्रांजिस्टर का कोई भी कॉन्फ़िगरेशन होता है तो उसकी जो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, इनपुट या निवेशी जो अभिलाक्षणिक होता है, इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स जो होती है वो होता है input current, input current versus input voltage that at constant, at constant output voltage. ठीक है, ये इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स को कैरेक्टराइज किया जाता है कि किस तरह से ट्रांजिस्टर की इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स बनेगी, वो होता है input current versus input voltage at constant output voltage. तो इधर इस सिस्टम में इनपुट करंट क्या रहना है हमारे पास, आईबी रहना है। इनपुट वोल्टेज जो रहना है वो यहाँ पर इनपुट सेक्शन का वोल्टेज वो कौन रहना है अपने पास, वीबीई रहना है। और इस टाइम पर आउटपुट वोल्टेज जो बनना है वो कौन बनना है अपने पास, वीसीई बनना है। ठीक है, तो अगर अपने को ट्रांजिस्टर की कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए, इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए बोला जाए तो यहाँ पर इनपुट करंट कौन है अभी, आईबी। इनपुट वोल्टेज कौन है यहाँ पर, वीबीई, और यहाँ पर आउटपुट वोल्टेज कौन है अपने पास, वीसीई। तो हमारे पास इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स जो बननी है वो बननी है IB versus VBE at constant VCE. IB input current, VBE input voltage, VCE output voltage. तो ये रहेगा हमारे पास IB versus VBE at constant VCE, input characteristics of common emitter, common emitter transistor. ठीक है, common emitter configuration of transistor, that will be input current, input voltage, IB versus VBE at constant output voltage which is VCE. ठीक है, ये IB against IC तो ये नहीं बनेगा। This is one simple thing that input characteristics हमेशा आप ध्यान रखें, और भी कोई कॉन्फ़िगरेशन है तो हमेशा इनपुट कैरेक्टरिस्टिक जो बनेगी input current versus input voltage at a constant क्या रहेगा, आउटपुट वोल्टेज। अगर आपको आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा बनता है आउटपुट करंट वर्सेस हमारे पास रहेगा output voltage and that will be at constant input current. इसमें इनपुट करंट को कांस्टेंट रखा जाता है आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए, ठीक है। तो अभी अपने को इनपुट कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए बोला हुआ था, this will be our answer. IB against VB, IB against VB at constant VC. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 4 पर। Simple question. Next, the first diffraction minimum due to a single slit diffraction is at angular position theta is equals to 30 degree. The light is for a light of a wavelength 5000 angstrom. The width of the slit is, एकल स्लिट विवर्तन के कारण प्राप्त, अ, प्रथम निम्निष्ठ हमारे पास थीटा is equals to 30 degree कोणीय स्थिति पर प्राप्त होता है। यदि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य 5000 एंगस्ट्रॉम हो तो स्लिट की चौड़ाई होगी, ठीक है। हम बात कर रहे हैं किसके लिए, विवर्तन के लिए, या हम लोग बात कर रहे हैं किसके लिए, डिफ्रेक्शन के लिए। और डिफ्रेक्शन मिनिमा की जो कंडीशन होती है वो क्या होती है हमारे पास, that is d sine theta that will be equal to क्या होता है, एन लैम्डा। आपको बोला हुआ है फर्स्ट डिफ्रेक्शन का मतलब एन की वैल्यू कितनी हो चुकी है, 1 हो चुकी है, और यहाँ पर डी साइन हमारे पास क्या है, थीटा की अगर अपन बात करें that angular position हमारे पास कितना बन रहा है, that is 30 degree, तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, 30 degree, that is equal to N की वैल्यू कितनी है, एन, that is ये हो गया 1, और लैम्डा की वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है, five thousand, 5000 angstrom दे रखी है। तो अपने को क्या पता करना है, विड्थ ऑफ स्लिट। तो ये है अपने पास width of slit, sine 30 that is 1 by 2 and this will be equal to lambda कितना है ये 5000 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। तो सिचुएशन को अगर अपन आगे देखें तो हमारे पास क्या बन रहा है, d will be equal to this is 2 into 5000 that is 10,000 angstrom, ठीक है, d जो बनेगा, या इसको अगर अपन देखें तो ये कितना हो जाएगा तुम्हारे पास ten raise to power 4 into ten raise to power कितना हो जाएगा, माइनस टेन मीटर में आ जाएगा। तो अपने पास जो रिजल्ट रहना है, d की वैल्यू जो बननी है, d will be equal to कितना हो जाएगा, ten raise to power minus six, metre हो जाएगा। Ten raise to power minus six metre पर ये मामला जो दे रखा है वो किसमें दे रखा है, सेंटीमीटर में दे रखा है। Then d will be equal to this is ten raise to power minus four into कितना हो जाएगा, ten raise to power minus two metre, जिसको अपन लिख सकते हैं d will be equal to ten raise to power minus four centimetre. तो d बनेगा तुम्हारे पास 1.0 into ten raise to power minus four centimetre. एक सिंपल क्वेश्चन डिफ्रेक्शन पैटर्न के लिए d sine theta will be equal to n lambda, that is the condition for diffraction minimas, ठीक है। इंटरफेरेंस और डिफ्रेक्शन में मामला उल्टा चलता है, तो यहां पर हमारे पास क्या रहेगा, answer will be 2 for fourth question, ठीक है। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 5 पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, when current flow in a conducting wire there exists an electric field in the direction of, जब चालक तार में धारा प्रवाहित होती है तो तार में वैद्युत क्षेत्र निम्न दिशा में होता है।
In the direction of flow of current, opposite to the flow of current, perpendicular to the flow of current, and there will be no electric field in the wire. धारा प्रवाह की दिशा में, धारा प्रवाह की विपरीत दिशा में, धारा प्रवाह की लंबवत दिशा में, और या फिर तार में कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं होगा। ठीक है, अगर अपन इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडीशंस की बात करें तो एक कंडक्टर में के इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगा, जीरो रहेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक कंडीशन में। पर इलेक्ट्रोडायनामिक कंडीशन की बात करें या अगर आप एक्सटर्नल सोर्स से किसी कंडक्टर को अपन ने कनेक्ट करके रखा हुआ है तो सिचुएशन हमारे पास कुछ इस तरह से रहेगी कि हमारे पास ये सिचुएशन, ये मैंने एक्सटर्नल सोर्स यहाँ पर अप्लाई किया है जिसकी वजह से ये एक रेजिस्टेंस या एक, एक सैंपल है, एक वायर है, ठीक है, और ये मेटलिक वायर है और इसमें करंट क्या हो रही है, फ्लो हो रही है। तो बेसिकली हम लोग ये तो जानते ही हैं कि ये हमारे पास प्लस है और ये माइनस है और अभी इसमें करंट इधर की तरफ फ्लो होगी, ठीक है, इधर high potential to low potential, ये ultimate, this is the resultant effect. पर ये एक्चुअली हो क्यों रहा है उसके लिए अगर अपन बात करें तो यहाँ पर क्या सिचुएशन होती है कि इलेक्ट्रॉन्स, हम लोग इलेक्ट्रॉन्स की मोशन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन करंट के अपोजिट डायरेक्शन में इधर की तरफ यहाँ पर मूव कर रहे हैं, या अपन ये बोलें कि ये जो पॉजिटिव है वो इलेक्ट्रॉन्स को इधर की तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन इधर मूव होने का रीजन ये है कि यहाँ पर high potential, this is at high potential, ठीक है, and this is at low potential, ठीक है। तो हाई पोटेंशियल लो पोटेंशियल, यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट होकर रखा हुआ है, उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ये इलेक्ट्रॉन जो है ये इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स ऑब्जर्व करते हैं। That force will be equals to Q E upon क्या रहेगा हमारे पास एम, इधर की तरफ ये फोर्स ऑब्जर्व करेंगे जिसकी वजह से ये इधर की तरफ ड्रिफ्ट होना शुरू करेंगे और इनकी जो एवरेज वेलोसिटी इस मोशन की रहेगी उसको अपन बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी। इलेक्ट्रॉन्स उधर की तरफ ड्रिफ्ट करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में इस फोर्स की वजह से ड्रिफ्ट वेलोसिटी इधर की तरफ रहेगी और जिसकी वजह से रिजल्टेंट इफेक्ट जो रहेगा करंट की तरफ फ्लो होगी, that will be in the direction of electric field. तो यहाँ पर अपने को पूछा हुआ है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे रहेगा, तो इलेक्ट्रोडायनेमिक कंडीशंस में अभी high potential to low potential या इलेक्ट्रो करंट फ्लो की डायरेक्शन में यहाँ पर क्या रहेगा हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा। There exist an electric field in the direction of current flow. ठीक है, करंट जिधर फ्लो हो रही है उधर हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा, या इसको अगर अपन देखें कि इलेक्ट्रिक फील्ड जिधर होगा इलेक्ट्रॉन्स उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे और इलेक्ट्रॉन्स की मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में वापस क्या होगी, करंट फ्लो होगी। तो फाइव का, फिफ्थ का आंसर नंबर रहेगा हमारा वन। गुड, चलते हैं अपन next question, question number six. Question number six ये बोल रहा है, a cell of EMF E in internal resistance 2R is connected in the series with external resistance NR. External resistance की वैल्यू दे रखी है हमने को, कितनी है NR. Then the ratio of terminal potential difference to the EMF is. E विद्युत वाहक बल तथा आंतरिक प्रतिरोध 2R का सेल एक NR मान के बाह्य प्रतिरोध के साथ में जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो सेल की टर्मिनल वोल्टता तथा विद्युत वाहक बल के मध्य का अनुपात होगा, ठीक है। तो देखें सिस्टम क्या बोल रहा है। सिस्टम में अपने पास एक सेल है जिसका विद्युत वाहक बल कितना है, E है, ठीक है। इसका आंतरिक प्रतिरोध कितना दे रखा है अपने को, R नहीं दे रखा है, कितना दे रखा है, 2R दे रखा है। इधर ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की वैल्यू जो दे रखी है अपने को, ये कितनी दे रखी है अपने को, NR दे रखी है, ठीक है।
तो यहाँ पर अपने को टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस और ईएमएफ का क्या करना है, रेशियो कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले एक बात करते हैं कि इधर टर्मिनल पोटेंशियल क्या रहेगा, टर्मिनल वोल्टेज इन दोनों नोड्स के बीच में इस बैटरी पर अभी अपने को जो भी मिल रहा है वो क्या रहेगा, इसका टर्मिनल वोल्टेज रहेगा। ईएमएफ, ईएमएफ तो ट्रू सोर्स है, ठीक है, बट इंटरनल रेजिस्टेंस इस पूरे सिस्टम के अक्रॉस जो टर्मिनल या पोटेंशियल डिफरेंस जो मिलेगा उसको क्या बोलते हैं अपन, टर्मिनल वोल्टेज बोलते हैं, ठीक है। अगर टर्मिनल वोल्टेज की बात करूँ तो बेसिकली इस सेल के टर्मिनल्स पर जो वोल्टेज मिल रहा है वो इसका टर्मिनल वोल्टेज है, या फिर मैं यहाँ पर बोलूं कि ये जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस जो वोल्टेज आपको मिल रहा है वो इस सेल का क्या रहेगा, टर्मिनल वोल्टेज रहेगा, ठीक है। या फिर मैं इस V की अगर बात करूँ, इस सर्किट में अगर I current flow हो रही है तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ V will be equal to, ये हो जाएगा मेरे पास I into क्या रहेगा, आर एक्सटर्नल या आर एक्सटर्नल, बाहर से जो अपन ने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा रखा है ये इसका टर्मिनल वोल्टेज है, पर इसका टर्मिनल वोल्टेज यहाँ पर इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो वोल्टेज रहेगा उसके बराबर रहेगा। अभी करंटली अगर अपन देखें तो ये इन दोनों नोड्स के रेस्पेक्ट में ये दोनों जो है ये यहाँ पर पैरेलल में कनेक्टेड है, तो यहाँ पर इन दोनों पर वोल्टेज क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो इसका टर्मिनल पोटेंशियल इसके वोल्टेज ड्रॉप के बराबर रहेगा, ठीक है। या इसके लिए अगर अपन बात करें तो V is equals to I into क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, एन आर। अब सर्किट में I की बात करें तो सर्किट में क्या क्या कनेक्टेड है, E कनेक्टेड है, एन आर कनेक्टेड है, टू आर कनेक्टेड है। तो अपन I की बात करें तो I कितना हो जाएगा, E अपॉन रेजिस्टेंस कितना है, एन आर प्लस कितना है अपने पास, टू are, ये दोनों सीरीज में है, ठीक है। अभी करंट के लिए बात करेंगे तो इनमें करंट सेम है, तो दोनों रेजिस्टेंस अभी किसमें आएँगे, सीरीज में आएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर आगे ये मेरे पास बनेगा I, I की वैल्यू कितनी है अपने पास, that is E upon कितना बन जाएगा, एन आर प्लस क्या हो जाएगा हमारे पास, टू are, या इंटू कितना लिख सकते हैं अपन इसको, एन आर लिख सकते, सॉरी एन स्मॉल are है, this is N small R, this will be N small R. तो यहाँ पर भी क्या रहेगा, एन स्मॉल are. और अपने को पूछा है we upon ई का रेशियो, तो we upon ई की अगर मैं बात करूँ तो ये बन जाएगा एन आर अपॉन कितना बन जाएगा ये, एन प्लस टू इंटू कितना हो जाएगा आर, आर से आर कैंसिल, या we upon ई का रेशियो बन जाएगा एन अपॉन एन प्लस क्या हो जाएगा two, N upon N plus two, option number three. Question number six का आंसर नंबर रहेगा हमारे पास कितना रहेगा, N upon N plus two, answer number three, ठीक है। तो एक सिंपल क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, आप हमेशा ध्यान रखेंगे, या तो तुम इस सेल के लिए सॉल्व कर लो टर्मिनल पोटेंशियल, तो सेल के लिए आप अगर यूँ बोलना चाहते हो कि नहीं सर मैं सेल के अकॉर्डिंग सॉल्व करना चाहता हूँ, तो सेल अभी क्या हो रहा है, डिस्चार्ज हो रहा है, और सेल अभी डिस्चार्ज हो रहा है तो वी की वैल्यू जो रहेगी वो क्या रहेगी, E minus I into internal resistance R, और आर की वैल्यू कितनी है अपने पास यहाँ पर टू are है। तो अब तुम वापस यहाँ पर आई की वैल्यू यहाँ पर पुट करके सॉल्व करोगे तो दोनों का आंसर क्या आएगा, सेम आएगा। Either you solve by this Voltage, that voltage across this resistance will be equals to voltage across this. इसके सिरों पर जो अपने को वोल्टेज मिल रहा है वो इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज की क्या रहेगा, बराबर रहेगा, ठीक है। या फिर तुम इस इक्वेशन से सॉल्व करो, V will be equals to E minus I into internal resistance, वो कितना अपने पास 2R है, यहाँ पर I की वैल्यू पुट करो और इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो फिर से यही वाला रिजल्ट आप लोग को मिलेगा। डन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 7 पर। क्वेश्चन नंबर 7 क्या बोल रहा है अपने को? Question number 7, In a potentiometer experiment, a cell of EMF 1.5 volt is connected in the secondary circuit, gives a balancing, balancing length of 165 centimeter of wire. If a resistance of 5 ohm is connected to the parallel to the cell, balancing length of wire is 150 centimeter. The internal resistance of the cell is. ठीक है, विभवमापी प्रयोग में द्वितीयक पति परिपथ में जुड़े 1.5 वोल्ट के विद्युत वाहक बल सेल के लिए संतुलन लंबाई 165 सेंटीमीटर मिल रही है। 5 ओम का प्रतिरोध इस सेल के समांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो संतुलन लंबाई कितनी हो जाती है, 150 सेंटीमीटर प्राप्त होती है। तो इस सेल का आंतरिक प्रतिरोध होगा। ठीक है, तो मैं सेकेंडरी सर्किट बना रहा हूं। ये अपने पास पोटेंशियोमीटर वायर है, कितने का है ये अपने पास जो भी है, ये कितना है A B potentiometer wire. Secondary circuit में हम लोगों ने एक सेल कनेक्ट किया है जो कितने का है, 1.5 ईएमएफ का है। कितना है, 1.5। ठीक है, और अब अगर अपन बात करते हैं तो इसकी जो बैलेंसिंग लेंथ तुमको मिल रही है, गैल्वेनोमीटर इसका जो बैलेंसिंग लेंथ मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, 165 सेंटीमीटर बन रहा है। अब अपन ने इसके पैरेलल में क्या कनेक्ट कर लिया है, ये अपने पास एक 5 ओम का रेजिस्टेंस। तो अब जो मिलेगा वो तुमको क्या मिलेगा, इस पर इसके टर्मिनल्स पर क्या मिलेगा, टर्मिनल वोल्टेज मिलेगा। और टर्मिनल वोल्टेज जब मिलेगा तो हमारे पास बैलेंसिंग लेंथ जो आ रही है वो कितनी आ रही है, 150 सेंटीमीटर। ठीक है, इस एक्सपेरिमेंट के लिए ये एक स्टैंडर्ड एक्सपेरिमेंट है इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए, और इंटरनल रेजिस्टेंस की जो वैल्यू होती है इस एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंग, या इंटरनल रेजिस्टेंस की अगर अपन बात करें तो internal resistance is always equals to E minus V upon V into क्या रहता है, आर रहेगा। ये आर वो है जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस अपन ने अप्लाई किया है। ठीक है, या ई के लिए अगर अपन बोले तो ई को अपन लिख सकते हैं this will be X L one minus ये हो जाएगा एक्स एल टू अपॉन ये हो जाएगा मेरे पास कितना, एक्स एल टू इंटू कितना हो जाएगा आर। एक्स से एक्स से एक्स कैंसिल और आर की वैल्यू जो बनती है वो बन जाएगा तुम्हारे पास L one minus L two upon क्या हो जाएगा एल टू इंटू कितना बन जाएगा आर। वैल्यूज पुट करते हैं, पहले बैलेंसिंग लेंथ 165 ई के लिए माइनस टर्मिनल पोटेंशियल, जब आर कनेक्ट करिए कर दिया है तो बैलेंसिंग लेंथ कितनी आ रही है 150 अपॉन एल टू कितना है 150 इंटू are की वैल्यू कितनी है अपने पास 5, तो ये बन जाएगा मेरे 15 अपॉन एक सौ पचास, पंद्रह अपॉन एक सौ पचास का मतलब एक बटा दस इंटू कितना हो जाएगा 5, जिसको अपन लिख सकते हैं this will be point five, point five internal resistance will be ohm.
पॉइंट फाइव ओम। तो सातवें का आंसर रहेगा हमारे पास point five ohm, answer number 4। ठीक है, एक सिंपल एक्सपेरिमेंट, ये इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने का एक एक्सपेरिमेंट होता है, एक स्टैंडर्ड एप्लीकेशन है। ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, internal resistance will be equals to E minus V upon V into क्या रहेगा R, where R is external resistance connected to the battery. ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 8 पर। क्वेश्चन नंबर 8 क्या बोल रहा है, हमारे पास एक सोलेनॉइड है, solenoid of 1.5 metre long and 0.4 centimetre in diameter possesses a 10 centimetre per ton, 10 turns per unit centimetre length. ठीक है, a current flow, current of 5 ampere flow through it, magnetic field at the axis inside the solenoid will be. 1.5 metre लंबी तथा 0.4 सेंटीमीटर व्यास की परिनालिका में 10 फेरे प्रति इकाई सेंटीमीटर लंबाई है। प्रति इकाई सेंटीमीटर लंबाई का मतलब 1 सेंटीमीटर में। ठीक है, तो यदि परिनालिका में 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही हो तो परिनालिका के अंदर मुख्य अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र का मान होगा। चुंबकीय क्षेत्र magnetic field on the axis of solenoid हम लोग जानते हैं कितना होता है, म्यू नॉट एन आई। ठीक है, और वैल्यूज पुट करने के लिए अपने को एन चाहिए और एन की वैल्यू इसने बोल रखी है 10 टर्न्स पर सेंटीमीटर लेंथ। इसका मतलब ये दे रखा है कि अपने पास क्या है, 10 टर्न्स पर सेंटीमीटर। पर अपने को यहाँ पर एमकेएस में सॉल्व करने के लिए इधर क्या चाहिएगा, अपने को मीटर चाहिएगा। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे दिस इज 10 अपॉन, इसको लिख सकता हूं मैं 10 रेस टू पावर माइनस 2, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं, टर्न्स पर मीटर हो जाएगा, जो बन जाएगा मेरे पास कितना, 1000 टर्न्स पर मीटर। ठीक है, तो ये तो ये दिख ही रहा है कि एक सेंटीमीटर में अगर अपने पास कितने हैं, 10 टर्न है, तो एक मीटर में कितने टर्न हो जाएंगे, 1000 टर्न्स, टर्न्स पर मीटर हो जाएंगे। ठीक है, तो वैल्यूज पुट कर देते हैं। B will be equals to, ये बनेगा तुम्हारे पास mu naught, mu naught is 4 pi into कितना रहेगा, 10 रेस टू पावर माइनस 7, एन की वैल्यू कितनी आ गई है 1000, इंटू ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, आई की वैल्यू 5 दे रखा है। ठीक है, तो सॉरी 5 है ये, 5, दिस विल बी 5। ठीक है, तो इसको कितना लिख सकते हैं, दिस विल बी 20 पाई इंटू बन जाएगा मेरे पास कितना, 10 रेस टू पावर माइनस 4, 20 पाई, ये तो 2 पाई में चल रहा है मामला, तो इसको और देखें तो ये कितना हो जाएगा, 2 pi into 10 raise to power कितनी हो जाएगी, माइनस 3, 2 pi into 10 raise to power minus 3 tesla, 2 pi into 10 raise to power minus 3 tesla. आठवें का आंसर नंबर रहेगा हमारा 1। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आठवें के बाद नौवां, नौवां ये दे रखा है, The flux link with the coil in, uh, at any instant t is given by phi is equals to ct square minus 20t plus 3. If induced EMF at t is equals to 2 seconds is 0, value of C is. किसी समय t पर अपने को फ्लक्स क्या दे रखा है, ये दे रखा है, तो 2 सेकंड पर प्रेरित विद्युत बल का मान क्या होगा। ठीक है, प्रेरित विद्युत, सॉरी प्रेरित विद्युत बल का मान शून्य है तो सी का मान क्या हुआ? हम्म, तो क्या चल रहा है अपने पास, फाई, फाई दे रखा है, हम लोग जानते हैं E will be equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, डी फाई अपॉन क्या हो जाएगा डी टी। तो E will be equal to differentiation करो कितना बन जाएगा टू सी टी माइनस क्या बन जाएगा अपने पास ट्वेंटी, और दो सेकंड पर ईएमएफ कितना है, जीरो है, कहने का मतलब टू सी इधर क्या है टू हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी, उस टाइम पर ईएमएफ कितना है जीरो है, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास four C minus twenty is equal to हो जाएगा जीरो, तो सी की वैल्यू बीस बटा चार कितना बन जाएगा पांच, तो सी की वैल्यू आएगी फाइव। डन। तो हमारे पास नाइन्थ का जो आंसर रहेगा that will be answer number three. C की वैल्यू कितनी बनेगी, पांच बनेगी। चलते हैं अपन दसवें क्वेश्चन पर। दसवां question, Maxwell modified form of Ampere circuital law will be. Maxwell द्वारा संशोधित एम्पियर का परिपथीय नियम है, ये वैसे आपको याद होना चाहिए, बट अगर नहीं भी है तो हम लोग यहां पर देखें कि मैक्सवेल ने ये जो सारी बात करी थी वो एक कैपेसिटर को लेके करी थी कि एक कैपेसिटर में या कैपेसिटर जब चार्ज हो रहा होता है, ठीक है, जब इस पर चार्ज कलेक्ट हो रहा है, क्यू चार्ज इंक्रीज हो रहा है, उस टाइम पर यहाँ पर नेगेटिव चार्ज इस लेयर पर, इनर लेयर पर इंक्रीज हो रहा है, तो उस टाइम पर यहाँ पर सर्किट में जो करंट फ्लो होती है इसको बोलते हैं अपन कंडक्शन करंट, इसके अंदर जो करंट फ्लो होती है उसको अपन बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट करंट। कंडक्शन करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट जो होती है वो दोनों सेम होती है, इक्वल होती है। और मैक्सवेल ने जो एम्पियर लॉ मॉडिफाई किया था वो किया था integration B dot D L that will be equals to mu zero times current passing that is conduction current plus क्या रहेगा तुम्हारे पास डिस्प्लेसमेंट करंट, ये रहता है म्यू नॉट टाइम्स, ठीक है। तो अगर अपन यहां पर बात करें डिस्प्लेसमेंट करंट के लिए, तो डिस्प्लेसमेंट करंट के लिए उसने रूल जो यूज किया था, यहां पर अगर अपन बात करें तो इसमें क्या हो रहा है कि चार्ज चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से यहां पर हम लोग कंसिडर करते हैं कि यहां पर, अ, करंट फ्लो हो रही है, तो उसके लिए गाउस लॉ को उसने यूज किया था और डिस्प्लेसमेंट करंट की वैल्यू कैलकुलेट करी। यहां पर अगर अपन देखें तो integration B dot D L that will be equals to mu times of mu naught times of I या आई सी इसको लिख सकते हैं, प्लस अपने पास क्या हो जाएगा mu naught times of displacement current हमारे पास यहां पर आएगी। डिस्प्लेसमेंट करंट के लिए अगर अपन बात करें तो वैसे तो सिस्टम में अपने पास इक्वेशन जो है करंट होना चाहिए, म्यू नॉट के साथ में यहाँ पर करंट मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए, तो म्यू नॉट के टाइम में यहाँ पर करंट तो ये हो गया, एप्सिलॉन नॉट एक्स्ट्रा आ रहा है, तो ये सही नहीं हो सकता, ये तो मामला खत्म ही हो गया है, ये केवल ट्रू एम्पेयर्स लॉ है, ठीक है। इसमें बात आती है इसकी और इसकी, और इसमें अगर अपन देखें तो ये करंट की डायमेंशन बन गई, ये म्यू नॉट आई और ये म्यू नॉट आई बन जाएगा, एप्सिलॉन नॉट आ रहा है तो ये तो फॉर्मूला डायमेंशनली करेक्ट नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या रहेगा, इसका आंसर तो बन जाएगा फोर्थ। पर अगर आपको चाहते हो कि ये कैसे बना हुआ है, आईडी कैसे बनती है, तो आईडी के लिए अगर अपन बात करें तो इस प्लेट को मैं रेफर करता हूं और इस प्लेट पर अपने पास कितना है, चार्ज क्या है, क्यू है। मैं इसके चारों तरफ यहाँ पर एक Gauss surface, Gaussian surface consider करूं तो हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर फ्लक्स चेंज होगा। ठीक है, इससे पास होने वाला फ्लक्स फाई ई की अगर मैं बात करूं तो फाई ई क्या रहेगा हमारे पास, सिग्मा क्यू अपॉन कितना रहेगा, एप्सिलॉन नॉट। या यहाँ पर मैं क्यू की बात करूं तो क्यू की बात करूं तो मेरे पास क्या होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स चेंज होगा। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स चेंज होने की वजह से यहाँ पर वो बोलता है कि यहाँ पर करंट फ्लो हो रही है। और अगर मैं सिग्मा क्यू की बात करूं तो वो कितना है, क्यू, और क्यू को मैं क्या लिख सकता हूं, this will be epsilon naught times कितना हो जाएगा, फाई ई। और यहाँ पर इस क्यू का अगर अपन डिफरेंशिएशन करें तो वो आईडी डिस्प्लेसमेंट करंट को बोलता है कि यहाँ पर चार्ज चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स चेंज होता है और वेरिएबल इलेक्ट्रिक फ्लक्स की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। ये इसका कॉन्सेप्ट होता है। ठीक है, तो आ, हमारे पास ये वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। तो ये रहेगा मेरे पास आईडी, आईडी dq अपॉन क्या रहेगा वो dt। अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करता हूं तो ये एप्सिलॉन नॉट तो बाहर और ये बन जाएगा तुम्हारे पास कितना, डी फाई ई अपॉन क्या हो जाएगा, फाई ई अपॉन dt बन जाएगा। तो dq अपॉन dt या इस आईडी की बात करें तो आईडी की value epsilon naught d phi upon क्या हो जाएगा, dt। तो ये जो इक्वेशन बन जाएगी this is mu naught I plus mu naught times ID की value epsilon naught, this will be d phi E upon क्या हो जाएगा मेरे पास dt। ये रहेगा epsilon naught d phi E upon dt। ये डिस्प्लेसमेंट करंट का फॉर्मूला है, epsilon naught d phi E upon क्या रहेगा dt। तो एक सिंपल क्वेश्चन, एक important question, what is Ampere modified, what is Maxwell modified Ampere's law? Then answer number रहेगा फोर्थ। चलते हैं अपन आंसर नंबर फाइव पर। If R is the radius of nth orbit, then the angular momentum of an, of an electron in any orbit of hydrogen atom is proportional to. ठीक है, यदि R nv कक्षा की त्रिज्या हो तो हाइड्रोजन परमाणु की किसी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होगा। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, इसके आप अलग-अलग आंसर देख सकते हैं, आपको अलग-अलग कंडीशंस में अलग-अलग इक्वेशंस में आंसर अलग-अलग मिलेंगे, बट इसका आंसर एक ही रहेगा। ठीक है, यहाँ पर देखो एंगुलर मोमेंटम हम लोग जानते हैं बोर मॉडल में क्या होता है, M V R that is equal to क्या रहेगा, N H upon two pi, two pi, this will be N H upon क्या रहेगा, टू पाई। ठीक है, तो angular momentum this complete term आपको देखने में एल जो है वो यहाँ पर आर के सिंगल पावर प्रोपोर्शनलिटी में लग रही है, बट ऐसा नहीं है। ठीक है, यहाँ पर अगर अपन देखें तो L is proportional to क्या है हमारे पास n, और अपन रेडियस की अगर अपन बात करें तो रेडियस जो प्रोपोर्शनल होती है that is proportional to n square. तो यहाँ से अगर मैं n की बात करूं तो that will be proportional to root क्या हो जाएगा r। तो यहाँ पर अगर अपन बात करें then L will be proportional to क्या रहेगा रूट आर। ठीक है, this will be the true relation, angular momentum will be proportional to root R. ठीक है, एक तो ये, अगर आप यूं देखो कि सर आप सारे मामले डिस्कस कर लेते हैं एल, तो यहां पर हमारे पास क्या है N H upon two pi, तो इसमें यूं देखने पर लगता है कि आर की पावर जीरो होनी चाहिए, ठीक है, आर की पावर जीरो नहीं है, एन जो है अलग अलग होगा तो रेडियस क्या होगी, अलग अलग होगी, और आर आपको रेडियस दे रखी है, ठीक है, तो आर की पावर जीरो नहीं बनेगा। दूसरा तुम बोलोगे sir L is equals to हमारे पास कितना है, एम वी आर है, ठीक है, तो एम वी आर में आर की पावर वन बन रही है, ऐसा नहीं है, ऑर्बिट अलग अलग होगी तो वेलोसिटी क्या होगी, अलग अलग होगी। उसके अकॉर्डिंग यहां पर वेलोसिटी की बात करें तो हमारे पास क्या होता है, के जेड ई स्क्वायर अपॉन क्या रहता है, R square, that is equal to M V square upon क्या रहेगा, आर। यहां से आर से एक आर कैंसिल, और अगर मैं we square की बात करूं तो V square is proportional to क्या है, वन अपॉन are, या वी की अगर बात करूं तो that is proportional to one upon root R. तो यहां पर एल की अगर बात करोगे तो this will be M, V कितना प्रोपोर्शनल है अपने पास, वन अपॉन रूट आर के प्रोपोर्शनल है, और ये वापस क्या है तुम्हारा आर है, रूट आर से आर कैंसिल, यहां पर रूट आर, तो L will be proportional to कितना आएगा, रूट आर। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है that L will be proportional to root R, या, या तो ऐसे सॉल्व कर लो कि L is proportional to N and N is proportional to root R, या ऐसे सॉल्व कर लो एम वी आर, जहां पर वी क्या है हर ऑर्बिट में क्या रहेगा, अलग अलग रहेगा, then L will be proportional to root R. 11 important question. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 12 पर। Question number 12, A Zener diode when used as a voltage regulator is connected in forward bias, reverse bias, in parallel to load, in series with load, और अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट होने हैं, ठीक है। जब जेनर डायोड को वोल्टता नियंत्रक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है तब इसे जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में, सॉरी अग्र अभिनीति में, उत्क्रम अभिनीति में, लोड प्रतिरोध के समांतर में, लोड प्रतिरोध के श्रेणी क्रम में। अगर अपन वोल्टेज रेगुलेटर की बात करें तो वोल्टेज रेगुलेटर का जो सर्किट होता है वो इस तरह से होता है। हमारे पास एक सेफ्टी रेजिस्टेंस लगा हुआ है आर वन, यहां पर अपन जेनर डायोड को हमेशा अगर उसको यूटिलाइज करना है तो उसको रिवर्स बायस में अपन यूज करते हैं। फॉरवर्ड बायस में जेनर डायोड का बिहेवियर जो सिंपल डायोड होता है उसके जैसे रहेगा। तो जेनर डायोड जो रहेगा हमारे पास इस तरह से रहेगा, ठीक है, रिवर्स बायस में। और लोड रेजिस्टेंस जो होता है वो इसके लगा हुआ होता है पैरेलल में। This will be your load resistance. इसके अक्रॉस अपन लेंगे आउटपुट वोल्टेज जो क्या रहेगा, कांस्टेंट बना रहेगा। तो अभी सिस्टम क्या बोल रहा है, सिस्टम में हमारे पास जेनर डायोड किसमें है, रिवर्स बायस में। रिवर्स बायस का मतलब सेकंड, और लोड रेजिस्टेंस के क्या है ये पैरेलल में, in parallel with load third. तो second and third both will be in the correct situations for using Zener diode as a voltage regulator. Second and third, second तथा थर्ड दोनों सही हैं। तो ये रहेगा हमारे पास कितना, दूसरा ऑप्शन, सेकंड तथा थर्ड। तो ट्वेल्थ का आंसर रहेगा हमारे पास टू, ठीक है। तो ये वोल्टेज रेगुलेटर की कंडीशंस है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर।
13, an object is placed at a distance equal to focal length of focal length of convex mirror. ठीक है, if the focal length of mirror is f, then the distance of image from the pole of the mirror is, ठीक है, आपको जो दे रखा है वो कौन दे रखा है, कॉन्वेक्स मिरर दे रखा है। ठीक है, और कॉन्वेक्स मिरर के लिए अपने को बोला हुआ है कि एक ऑब्जेक्ट, जब ऑब्जेक्ट प्लेस किया जा रहा है यानी कि ये एक रियल ऑब्जेक्ट है जो आपके मिरर के सामने कितने डिस्टेंस पर बोला हुआ है, equal to focal length of convex mirror. तो कॉन्वेक्स मिरर अगर अपन बनाए तो सिचुएशन क्या हो जाएगी मेरे पास, this will be the convex mirror. इसके लिए सारा मामला जो चलना है वो वर्चुअल जोन में चलना है। इसके लिए हमारे पास ये हो गया इसका फोकस, ये हो जाएगा इसके पास सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये हो गई डिस्टेंस कुछ, ये डिस्टेंस हो गई आर, ये डिस्टेंस हो जाएगी आर बाई टू, और ये हो जाएगी इसकी फोकल लेंथ। ठीक है, अपने को ये बोल रखा है कि एक ऑब्जेक्ट को अपन ने फोकल लेंथ के बराबर डिस्टेंस पर रखा हुआ है। तो अगर ऑब्जेक्ट रखना है तो ऑब्जेक्ट तो ये तो मिरर के अंदर का मामला चल रहा है, ऑब्जेक्ट किधर रखाएगा, इधर रखाएगा। तो ये अपन ने रख दिया है कौन, एक ऑब्जेक्ट, ठीक है, जो अपन ने मिरर के इधर यहां पर कितनी डिस्टेंस पर रखा हुआ है, एफ इक्वल डिस्टेंस पर रखा हुआ है। तो आपको ये बोलना है कि focal length is F, the distance of image from the pole. तो जो ध्रुव से अपने पास प्रतिबिंब की जो दूरी रहेगी वो क्या रहेगी। तो अगर अपन यहां पर देखें तो सिचुएशन ये रहेगी, दो रेज अपन ले लेते हैं और वो दो रेज क्या है, जैसे मैं यहां से एक तो जो पोल पर इंसिडेंट होने वाली है वो तो ऐसे कैसे जाएगी, जिस एंगल पर इंसिडेंट हुई है उसी एंगल पर वो वहां से रिफ्लेक्ट होगी, और यहां से हमारे पास एक जो पैरेलल जाएगी that will appear to come from क्या हो जाएगा, फोकस। ये फोकस से आती हुई आपको क्या होगी, अपीयर होगी। तो इन दोनों के लिए अगर अपन देखें तो हमारे पास जो these light rays will appear to come, ये जो लाइट रेज आ रही है ये आपको ऑब्जर्व होगी इधर की तरफ, appear to come from this location, और ये रहेगी तुम्हारी इमेज लोकेशन। ठीक है, this will be your image, this is our object, ये कंडीशन रहेगी। अब अभी जब अपन किसकी बात कर रहे हैं, कॉन्वेक्स मिरर की बात कर रहे हैं, तो कॉन्वेक्स मिरर के लिए अब अपन बात करें कि अपने पास the distance between image and the pole, image, image और पोल के बीच में जो डिस्टेंस रहेगी वो एफ से क्या रहेगी, कम रहेगी। एक सिंपल क्वेश्चन है पर एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सडनली अपन इस पर इनफाइनाइट लगा देते हैं पर ऐसा <coughs> नहीं होगा, इस केस में ऐसा नहीं होगा। तो हमारे पास क्या रहेगा, this will be less than F, ठीक है, distance between image from the pole, तो पोल से प्रतिबिंब की जो दूरी रहेगी, ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी जो रहेगी वो एफ से क्या रहेगी, कम रहेगी, फोकस दूरी से कम रहेगी। तो तेरहवें का आंसर रह जाएगा अपने पास कौन सा, फर्स्ट। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 14 पर। Question number 14, a ball weighing 10 grams hits the hard surface vertically with speed of 5 meter per second and rebound with same speed. If the ball remains in contact with the surface point, point zero one second, the average impulsive force exerted by the surface on the ball will be.
दस ग्राम की एक सतह, एक गेंद है अपने पास, ठीक है, और वो दस ग्राम की गेंद यहाँ पर ऐसे वर्टिकली पांच मीटर पर सेकंड से क्या हो रही है, स्ट्राइक कर रही है, और फिर यहाँ से वापस पांच मीटर पर सेकंड से रीबाउंड हो रही है, और यहाँ पर जो टाइम है अपने पास वो कितना है, जीरो पॉइंट जीरो वन सेकंड है। तो अपने को यहाँ पर कितना फोर्स अप्लाई हुआ है वो देखना है। तो हम लोग जानते हैं कि एफ डेल्टा टी बराबर क्या होता है, एम वी माइनस क्या होता है, यू. ठीक है, एफ की वैल्यू अपने को क्या करनी है, पता पता करनी है। डेल्टा टी की वैल्यू कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट जीरो वन, एम की वैल्यू टेन ग्राम, ten into ten raised power कितना हो जाएगा, माइनस थ्री, जिसको अपन लिख सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो वन। ठीक है, तो ये एम कितना हो गया तुम्हारे पास, जीरो पॉइंट जीरो वन। ठीक है, वी की वैल्यू पांच मीटर पर सेकंड इधर की तरफ है, फाइनल वेलोसिटी इस डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव कंसिडर करता हूं, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास प्लस का पांच minus U, initial velocity downward direction में है तो ये डायरेक्शन क्या हो जाएगी, नेगेटिव, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, माइनस का पांच, माइनस पांच प्लस पांच, ये से ये कैंसिल हो गया, और माइनस पांच और प्लस पांच, सॉरी फाइव प्लस फाइव, तो फोर्स अपने पास कितना बनना है, टेन न्यूटन बनेगा। तो इसका जो रिजल्ट रहेगा, फोर्टीन्थ का जो आंसर रहेगा that will be ten newton, ten newton. ठीक है, फोर्टीन का आंसर नंबर रहेगा टू। एक simple question, important formula, F delta T that will be equals to M V minus क्या रहेगा, you in vector form. ये सारा मामला किसमें है, वेक्टर फॉर्म में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर, पंद्रह। A paramagnetic substance of susceptibility three into ten to the power minus four is placed in magnetizing field of magnetizing field of four into ten to the power minus four ampere meter inverse. Uh, then the intensity of magnetization in the units of ampere meter inverse is, ठीक है, तो यहाँ पर मामला थोड़ा सा ऐसा है कि हम लोग जानते हैं कि मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी जो होती है वो क्या होता है, chi m that is equals to intensity of magnetizing intensity of magnetization upon रहेगा हमारे पास h। इसको हिंदी में देखें तो आप थोड़ा नाम का ध्यान रखेंगे। इतनी चुंबकन धारण, चुंबकीय धारणशीलता, धारणशीलता का मतलब आपको मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी बोला हुआ है, that is basically chi m, ठीक है, का एक अनुचुंबकीय पदार्थ इतनी तीव्रता के चुंबकन क्षेत्र, यानी कि ये आपको दे रखा है एच, या आपको ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड दे रखा है, इसका मतलब ये आपको एच की वैल्यू दे रखी है, ये आपको काई एम की वैल्यू बोल रखी है। और then the intensity of magnetization, intensity of magnetization का मतलब आपको ये पूछा हुआ है कि आई क्या रहेगा, या पदार्थ की चुंबकत्व की चुंबकन तीव्रता, कितना वो मैग्नेटाइज हुआ है, तो चुंबकन तीव्रता जो है पदार्थ की भी चुंबकत्व की चुंबकन तीव्रता जो होती है वो कितनी है, आई है, ये आपको पूछा हुआ है। तो यहां से आई को देखें, then intensity of magnetization that will be equal to, ये हो जाएगा काई एम इंटू कितना हो जाएगा एच, दोनों को क्या करना है मल्टीप्लिकेशन, ये है तीन इंटू दस की घात कितना है माइनस चार इंटू ये है अपने पास चार इंटू दस की घात माइनस चार, तीन इंटू चार, twelve into ten raise to power कितना हो जाएगा, माइनस का eight. This will be the result, twelve into ten raise to power minus eight. ये रहेगा अपने पास फिफ्टीन का आंसर नंबर रहेगा थ्री। डन। एक सिंपल क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। ये मामला, ये जो सारा इस डेरिवेशन के जो सारे फॉर्मूले हैं वो आपको सीधे याद रखो तो वो ज्यादा बेटर है। इन पे कभी-कभी अलग से क्वेश्चन आ जाता है तो वो थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है। ठीक है, फिफ्टीन क्वेश्चन नंबर अपन बात करते हैं सिक्सटीन के लिए। Sixteen, the half life period of radioactive material is five minute, it is heated to one thousand kelvin, then its half life period will become. ठीक है, एक वस्तु का अर्धायु काल जो है वो पांच मिनट है, इसे एक हजार डिग्री, एक हजार केल्विन तक गर्म किया जाता है तो इसका अर्धायु काल कितना हो जाएगा। Radioactivity is a nuclear phenomena. ठीक है, रेडियो एक्टिविटी या रेडियो सक्रियता एक नाभिकीय घटना है और ये बाह्य कारकों जैसे ताप दाब इन पर निर्भर नहीं करती है। ठीक है, तो टेम्परेचर चेंज करने से रेडियो एक्टिविटी बिहेवियर जो है वो चेंज नहीं होगा। अगर उसका रेडियो एक्टिव बिहेवियर या उसका हाफ लाइफ जो है वो पांच मिनट है तो वो बाद में भी कितना रहेगा, पांच मिनट ही रहेगा। ठीक है, टेम्परेचर पर इसकी डिपेंडेंसी नहीं होती है। ये केवल ये प्योरली न्यूक्लियर फिनोमेना है, नाभिकीय अभिक्रिया है और नाभिकीय अभिक्रिया जो है ये ताप पर निर्भर नहीं करती है। ठीक है, एक्सटर्नल फिनोमेना सेल्फ डिसइंटीग्रेशन है, वो एक्सटर्नल सिचुएशंस पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, तो यहां पर जो रिजल्ट रहेगा सिक्सटीन का रहेगा answer number three, five minutes. Seventeen question ये बोलता है, an object is placed in front of concave mirror of focal length fifteen centimeter produces a virtual image which is twice the size of the object. The position of the object is पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण के सामने रखी एक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब निर्मित होता है। ठीक है, अवतल दर्पण है और आभासी प्रतिबिंब निर्मित हो रहा है। ठीक है, जो वस्तु के आकार का दुगुना है, वस्तु की स्थिति होगी। ठीक है, तो हमारे पास सिचुएशन क्या है, हमारे पास एक कॉनकेव मिरर है। ठीक है, कॉनकेव मिरर रख देते हैं, कॉनकेव मिरर, ये रहेगी कंडीशन ऐसी, ये हो गया कॉनकेव मिरर। ठीक है, इसके अलावा सारा मामला इधर चलना है, तो ये हो गया इसका लेस से फोकस हो गया, और ये अपने पास क्या हो गया, इसका सेंटर हो गया, और ये जो डिस्टेंस हो गई ये अपने पास क्या हो जाएगी, इसकी फोकल लेंथ हो जाएगी। ठीक है, जो उधर की तरफ है। अब आगे एक ऑब्जेक्ट को अगर अपन देखें तो ये वर्चुअल इमेज प्रोड्यूस कर रहा है और twice of the size. Virtual image कब प्रोड्यूस होती है इससे, जब हमारे पास सिचुएशन ये होती है कि ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस और पोल के बीच में रखा हुआ है। ठीक है, फोकस और ध्रुव के बीच में, तो ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है हमारे पास, इस जगह पर कहीं ऐसे रखा हुआ है। ठीक है, और इसकी लोकेशन अपने को बतानी है। इसकी इमेज जो है वो वर्चुअल बन रही है और उसकी साइज क्या बोल रखी है इसने, डबल बोल रखी है। तो इमेज कैसे बनेगी, यहां से एक अगर अपन बात करें तो एक जो रहेगी लाइट रे वो पोल पर जो इंसिडेंट होगी वो तो सीधी सीधी ऐसे ही चली जाएगी, जिस एंगल पर आ रही है उसी एंगल पर जाएगी। और एक जो पैरेलल इंसिडेंट हो रही है, पैरेलल जो इंसिडेंट हो रही है वो कहां से पास होगी, this will pass through what, focus, this will appear to come from, this will pass through focus, ये इधर, और ये दोनों लाइट रेज जो है वो पीछे की तरफ, these will appear to come from a point which is behind the mirror. और यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, एक वर्चुअल इमेज फॉर्मेशन होगा, और इसकी साइज जो बोल रखी है वो कितनी बोल रखी है, this is twice large, इसकी साइज इसकी क्या है, दुगुनी है, ठीक है। तो हमारे पास सिचुएशन जो भी चल रही है उसमें अपने को size, the position of object पता करनी है, ये ऑब्जेक्ट की लोकेशन पता करनी है पोल के रेस्पेक्ट में, ठीक है। मिरर के लिए अगर अपन देखें तो मिरर के लिए ये फॉर्मेशन क्लियर है कि इस तरह से मामला चल रहा है, फॉर्मूले अपन यूज करते हैं। इधर मिरर फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, that is one by V plus क्या रहेगा, one by U, that is equal to one upon कितना रहेगा, एफ, पॉइंट नंबर वन, ठीक है। और मैग्निफिकेशन के लिए अगर अपन बात करें तो मैग्निफिकेशन क्या रहेगा, माइनस वी अपॉन कितना रहेगा, यू। तो इस इक्वेशन को अपन अरेंज कर सकते हैं। मैं इस इक्वेशन को क्या करता हूं, यू से मल्टीप्लाई करता हूं। वैसे तो फॉर्मूले अपन सीधे याद भी रख सकते हैं, बट अभी अगर अपन देखें तो मैं यहाँ पर कैसे अपन इस फॉर्मूले को यू की टर्म में लेके आ रहे हैं। मैं क्या करता हूँ, मैग्निफिकेशन और यू की टर्म में लेके आता हूँ। तो मैं इसको यू से मल्टीप्लाई करता हूँ, तो यू से मल्टीप्लाई करने पर ये क्या हो जाएगा, u upon v plus u upon u that is one, ये हो जाएगा you upon कितना हो जाएगा, एफ, ठीक है। यहाँ पर u upon we की बात करें तो v upon you जो बन जाएगा, v upon you जो है that is equal to minus of m। तो इसको मैं लिख सकता हूँ u upon we को मैं लिख सकता हूँ this is minus one upon कितना हो जाएगा m plus one that is equal to कितना हो जाएगा u upon f, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग चीजें इधर उधर ट्रांसफर करते हैं, तो वन अपॉन एम को इधर, one upon m that will be equal to one minus कितना हो जाएगा u by F, इसको उधर इसको इधर, ठीक है, this is one upon m. आगे अगर अपन देखें तो वन अपॉन एम की बात करेंगे तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना, एफ माइनस you upon कितना हो जाएगा एफ, या अगर अपन एम की बात करें तो ये हो जाएगा एफ अपॉन कितना हो जाएगा एफ माइनस यू, ठीक है। और इमेज की जो बात कर रहे थे तो हमारे पास ये, ये मिरर रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट इस जगह पर है, इमेज इस जगह पर बन रही है, तो मैग्निफिकेशन इसका ट्वाइस है और ये इसी साइड में रहेगी, this will be erect, ठीक है। तो हमारे पास मैग्निफिकेशन क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। तो वैल्यूज को अगर अपन पुट करें तो m की वैल्यू कितनी हो जाएगी, that will be plus two. इसकी फोकल लेंथ की अगर अपन बात करें तो फोकस इसका रहेगा इधर की तरफ, लाइट रेज इधर से आ रही है, तो साइन कन्वेंशन में ये क्या आएगा अपने पास माइनस, और वैल्यू कितनी दे रखी है अपने को 15 सेंटीमीटर। तो अगर एफ की बात करेंगे तो F will be equal to minus fifteen centimetre. तो एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, this is minus fifteen upon ये चल जाएगा मेरे पास कितना माइनस फिफ्टीन माइनस यू की वैल्यू अपने को क्या करनी है, पता करनी है, ठीक है। यू कहाँ है वो ये इक्वेशन आपको कैलकुलेट करके देगी, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, this will be minus thirty minus का हो जाएगा मेरे पास कितना two u that is equal to minus का क्या हो जाएगा फिफ्टीन। इसको देखें तो मैं लिख सकता हूँ minus two u that will be equal to, इसको इधर भेजता हूं मैं तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, this will be plus thirty minus fifteen plus का क्या बन जाएगा पंद्रह, या यू की अगर मैं बात करूंगा तो ये हो जाएगा माइनस, इधर ट्रांसफर करें माइनस फिफ्टीन अपॉन कितना हो जाएगा ये टू, माइनस फिफ्टीन अपॉन टू की वैल्यू माइनस सेवन पॉइंट कितना हो जाएगा फाइव। सारा मामला चल रहा है सेंटीमीटर में, तो u will be equal to minus seven point five.
U will be equals to minus seven point five. तो 17 का आंसर नंबर रहेगा 3। एक सिंपल मिरर फॉर्मूले का क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमारे पास जो क्वेश्चन है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख सकते हैं, उनके लेवल्स जो रहेंगे वो केवल अपने, अपने, अपने आप को अपने सिलेबस को के तक लिमिट रखना है कि कितना अपने सिलेबस में कितना आता है। बाकी ये सब जो मामला है ये बहुत वास्ट है, पर अपने कोर्स में कितना क्वेश्चन आता है उतनी अपने को अभी स्टडी करनी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर रहेगा माइनस, माइनस सेवन पॉइंट फाइव। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 18 पर। Question number 18, If a long hollow copper pipe carries a direct current, the magnetic field associated with the current will be. यदि एक लंबे खोखले तांबे के पाइप, तांबे की पाइप में दिश धारा प्रवाहित होती है तो इससे संबद्ध चुंबकीय क्षेत्र होगा। ठीक है, पाइप बना देते हैं, ये रहा अपने पास पाइप और इस पाइप में क्या हो रही है, करंट फ्लो हो रही है, और ये खोखला पाइप है। खोखला पाइप का मतलब इसकी जो बाउंड्री है उस बाउंड्री पर इसकी जो सरकमफेरेंस है उसी पर, या इसका जो कर्व्ड सरफेस है उसी पर क्या हो रही है, करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अंदर से मामला खाली है। तो अगर अपन यहाँ पर बात करें तो को मैग्नेटिक फील्ड कैसे रहेगा, अगर मैं एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट यहाँ पर लेता हूँ और एक एम्पेयर्स लॉ अप्लाई करता हूँ, तो एम्पेयर्स लॉ अगर अप्लाई करूंगा तो इधर एनक्लोज्ड करंट इसके लिए एम्पेयर लॉ में यहाँ पर सिग्मा आई की वैल्यू बोलूंगा तो वो कितना रहेगा, जीरो रहेगा। तो इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड भी अंदर भी अंदर मैग्नेटिक फील्ड भी क्या रहेगा, जीरो रहेगा। पाइप के अंदर कोई करंट नहीं है, तो अगर एम्पेयर्स लॉ के अकॉर्डिंग देखें तो आप एक क्लोज पाथ कंसीडर करते हैं तो उस क्लोज पाथ को क्रॉस करके जाने वाली करंट क्या रहेगी, जीरो रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर इनसाइड कोई भी पॉइंट अगर आप ले रहे हैं और वहां पर आप एम्पेयर्स लॉ अप्लाई कर रहे हैं तो इसको क्रॉस करके जाने वाली कोई करंट नहीं है, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना रहेगा, जीरो रहेगा, ठीक है। तो अगर अपन इसके ग्राफ की बात करें तो ग्राफ कुछ इस तरह से होता है। पाइप की वजह से मैग्नेटिक फील्ड, ये इसकी रेडियस है, तो इनसाइड होलो पाइप की बात कर रहा हूं, inside magnetic field will be zero और outside magnetic field B will be proportional to one upon क्या रहेगा मेरे पास, आर, डिस्टेंस के साथ में, ठीक है। ये कुछ इस तरह से कंडीशन हमारे पास बनेगी, ठीक है। तो चलते हैं, हाँ, तो सिचुएशन क्या हो जाएगी, magnetic field associated with the current will be only inside the pipe, नहीं इनसाइड नहीं रहेगा, ओनली आउटसाइड द पाइप, केवल बाहर मैग्नेटिक फील्ड रहेगा, बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड नहीं, नाइदर इनसाइड नॉर आउटसाइड ये भी नहीं, only outside the pipe, magnetic field will be only outside the pipe. Pipe बाहर तो एक वायर की तरह बिहेव करेगा, सिंपल पाइप ये जो है बाहर वाली कंडीशन के लिए पाइप की, पाइप एक वायर वाले जो सारे रूल्स हैं आप बाहर वाली कंडीशन के लिए इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर के लिए जो अप्लाई करते हैं वो यहाँ पर भी अपन अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट 18 के बाद अपन बात करते हैं 19 के लिए। 19 क्या बोल रहा है, PQ and RS are long parallel conductors separated by a certain distance, ठीक है, M is the midpoint between them.
The net magnetic field at M is B. Now current 2A is switched off, the field at M now becomes. PQ तथा RS दो लंबे सीधे समांतर धारावाही चालक हैं जिन्हें कुछ दूरी पर रखा गया है। M दोनों तारों का मध्य बिंदु है। M पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता B है। अब यदि 2 एम्पियर धारा को स्विच ऑफ कर दिया जाता है तो M पर क्षेत्र तीव्रता क्या होगी? ठीक है, अभी जो क्षेत्र तीव्रता है उसके लिए अगर अपन बात करें तो करंट इधर की तरफ, राइट हैंड रूल की बात करें तो इस करंट की वजह से यहाँ पर फील्ड इंटेंसिटी, ये डिस्टेंस जो है इसको अपन इक्वल बोल देते हैं। ये कितनी डिस्टेंस है डी, ये कितनी डिस्टेंस है अपने पास, लेट्स से डी, मध्य बिंदु है, ये मिड पॉइंट है। तो 2 एम्पियर की वजह से फील्ड इंटेंसिटी, यहाँ पर जो फील्ड इंटेंसिटी है इसको मैं B1 बोल देता हूं। तो 2 एम्पियर की वजह से फील्ड जो है अंदर की तरफ है, वैल्यू इसकी कितनी है B1 है। ठीक है, अब 1 एम्पियर की वजह से बोल देता हूं तो 1 एम्पियर की वजह से यहाँ पर फील्ड इंटेंसिटी अगर देखें तो वो किधर रहेगी, बाहर की तरफ रहेगी, और इसको मैं बोल देता हूं B2। तो यहाँ पर net magnetic field intensity B की बात करता हूं, जिसको इसने बोला है कि अभी कितना है B है, तो वो कितना रहेगा, actually this will be B1 minus क्या रहेगा B2, क्योंकि ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है। इधर बात करते हैं लॉन्ग है और लॉन्ग इनफाइनाइटली लॉन्ग है ये, तो हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का जो एक्सप्रेशन रहेगा वो कितना रहेगा, म्यू नॉट आई, आई कितना अपने पास इधर 2 एम्पियर। ठीक है, तो 2 एम्पियर अपॉन क्या रह जाएगा हमारे पास, this will be 2 पाई कितना हो जाएगा डी। ठीक है, 2 एम्पियर वाले की वजह से फील्ड इंटेंसिटी माइनस मेरे पास कितना हो जाएगा म्यू नॉट, इधर जो बन जाएगा कितना बन जाएगा यहाँ पर फील्ड इंटेंसिटी की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसकी वजह से डी डिस्टेंस पर बाहर की तरफ फील्ड इंटेंसिटी, करंट कितनी है 1, और ये कितना बन जाएगा मेरे पास 2 पाई डी। क्या बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर नेट फील्ड इंटेंसिटी जो बनेगी that will be B की वैल्यू जो बनेगी वो कितनी हो जाएगी mu naught two pi D तो कॉमन, और ये कितना बन जाएगा हमारे पास इधर टू माइनस वन, तो यहाँ पर कितना बचेगा 1 अपॉन कितना हो जाएगा टू पाई डी। तो अभी mu naught into one upon two pi D जो है वो अभी करंट मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है। अगर मैं इसको बंद कर देता हूं तो यहां पर बी डैश जो रहेगा, अब जो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है इसको अपन ने स्विच ऑफ कर दिया तो बी वन खत्म हो जाएगा, तो केवल क्या बचेगा बी टू बचेगा, और केवल बी टू जो बचेगा, बी टू की वैल्यू कितनी है अपने पास, बी टू की value that is mu naught into one into कितना हो जाएगा अपॉन कितना हो जाएगा टू पाई डी हो जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो सिचुएशन की अगर अपन बात करें तो mu naught into one upon कितना हो जाएगा टू पाई डी। ठीक है, और मैग्नीट्यूड में ये दोनों क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे, डायरेक्शन इनके रिवर्स रहेगी। अगर पहले वाले केस में देखें तो बी जो बोल रखा है वो इनवर्ड रहेगा और बी डैश जो रहेगा that will be outward. तो पर जो मैग्नीट्यूड रहेगा इन दोनों का क्या रहेगा that will be same. तो अगर अपन देखें तो B dash will be equal to क्या रहेगा बी। तो एम पर क्षेत्र तीव्रता का मान पूछा हुआ है वो कितना है बी डैश। अगर पूछा जाए वेक्टर फॉर्म में पूछा जाए तो both will be equal and opposite, but B dash की वैल्यू किसके बराबर रहेगी, बी के बराबर रहेगी। तो 19वें का आंसर नंबर रहेगा 2, this will be B. ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 20 पर।
Question number 20, maximum velocity of photoelectron emitted by the metal surface is itna, assuming the specific charge of electron is this much, the value of stopping potential will be. किसी धात्विक सतह से उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन का अधिकतम वेग अपने को इतना दिया हुआ है और अपने को ये बोला हुआ है इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश अपने पास कितना हो, ये 1.8 इंटू टेन टू पावर 11 है, तो निरोधी विभव का मान क्या होगा। अपन जानते हैं कि अगर प्लेट से, अगर अपन यहाँ पर बोले कि इलेक्ट्रॉन अगर इमिट हुआ है और उसकी वेलोसिटी लेस से वी एम है, तो इसको रोकने के लिए जो अपने को पोटेंशियल लगाना पड़ेगा, दैट इज इलेक्ट्रॉन इमिट हुआ है, जो नेगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा, नेगेटिव पोटेंशियल जो रहेगा वो अपने पास क्या रहेगा, वी एस रहेगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल जो इसको रोक दे। उस टाइम पर इसकी जो सारी काइनेटिक एनर्जी जो है वो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट होनी चाहिए, वो रुकना चाहिए। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी के बीच में क्या रिलेशन होता है, E into V S that will be equals to one by two M into क्या रहेगा, वी मैक्स का क्या रहता है, स्क्वायर। ये स्टॉपिंग पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी के बीच में रिलेशन है, ठीक है। वैल्यूज पुट करते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू पता करनी है, one by two this will be M upon क्या हो जाएगा ई, और एम अपॉन क्यू बोल सकते हैं, और वी एम का क्या हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है। अपने को स्पेसिफिक चार्ज बोल रखा है, विशिष्ट आवेश। विशिष्ट आवेश ये कूलाम पर केजी में है, यानी कि आपको क्यू अपॉन एम की वैल्यू दे रखी है या ई अपॉन एम की वैल्यू दे रखी है। तो मैं यहाँ पर ये लिख सकता हूँ V S will be equal to one by two, ये बन जाएगा वी एम का स्क्वायर अपॉन ये क्या हो जाएगा ई अपॉन एम, इसको नीचे शिफ्ट कर देते हैं, वन बाई टू तो one by two into V M कितना दे रखा है velocity, that will be one point two into ten raise to power कितनी अपने पास सिक्स का क्या हो जाएगा स्क्वायर अपॉन ये बन जाएगा कितना मेरे पास ई अपॉन एम, ये बन जाएगा one point eight into ten raise to power कितनी हो जाएगी इलेवन। तो वी एस की वैल्यू हो जाएगी वन बाई टू इंटू ये हो जाएगा मेरे पास one point four four into ten raise to power कितनी हो जाएगी ट्वेल्व अपॉन ये बन जाएगा वन पॉइंट एट इंटू कितना हो जाएगा ये, ये बन जाएगा टेन रेस टू पावर कितनी बन जाएगी टेन रेस टू पावर इलेवन, ठीक है। क्या मतलब क्लियर है? तो अगर अपन यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर बचेगा टेन रेस टू पावर इलेवन, ट्वेल्व, एक टेन बचेगा, तो यहाँ पर बन जाएगा, इसको टेन से मल्टीप्लाई करूंगा फोर्टीन पॉइंट फोर अपॉन कितना बन जाएगा मेरे पास, ये बनेगा कितना वन टू इंटू वन पॉइंट एट। इसको अगर मैं कैंसिल करता हूं तो ये बन जाएगा मेरे पास सेवन पॉइंट टू और बन जाएगा यहाँ पर सेवन पॉइंट टू अपॉन कितना हो जाएगा वन पॉइंट एट, सेवन पॉइंट टू, अठारह, छत्तीस, बहत्तर, तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, this will go for four time, four times.
छत्तीस दूना बहत्तर, ठीक है। तो हमारे पास कितना जाएगा, the voltage will be 4 volt, in volt the stopping potential will be 4 volt, ठीक है। सिंपल कैलकुलेशन है, सॉल्व करना है, this will be 4 volt. Done. 20 का आंसर रहेगा आंसर नंबर 3। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 21 पर। क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रहा है, If we shift a body in equilibrium from A to C in gravitational field via path AC or ABC, then work done by force F is। देखिए, यदि हम साम्यावस्था में, एक चीज आप ध्यान रखेंगे, यहाँ पर ये चीज लिखी हुई है, साम्यावस्था में, इक्विलिब्रियम में, ठीक है, वस्तु को गुरुत्वीय क्षेत्र में स्थिति ए से स्थिति सी तक दो पथों, ये ए से अपन कहां पर जा रहे हैं, सी तक जा रहे हैं, दो पाथ के अकॉर्डिंग जा रहे हैं, ऐसे एक तो जा रहे हैं ए से सी और एक जा रहे हैं अपन ए बी सी। तो बल एफ द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? ऑब्जेक्ट को इक्विलिब्रियम में लेके जा रहे हैं, एक तो ये इंक्लाइन प्लेन नहीं है, ये पाथ्स आपको बनाए हुए हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट को अपन ऐसे लेके जा रहे हैं, एक तो सिचुएशन ऐसी है कि ये एक सिचुएशन ए से, ठीक है, ये ए सिचुएशन है, से सी तक अपन ए से सी तक जा रहे हैं, एक तो इस पाथ से लेके जा रहे हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट को अपन ने ऐसा करके यूं लेके ऐसे लेके जा रहे हैं, फोर्स किधर लग रहा है, इस पर ऊपर की तरफ लग रहा है, और इक्विलिब्रियम में लेके जा रहे हैं। इक्विलिब्रियम में लेके जाने का मतलब इस पर अभी कितना है, ये mg है, ठीक है। तो अभी फोर्स बैलेंस है और इसको बहुत ग्रेजुअली अपन मूव करते हुए without change in kinetic energy अपन इसको इधर लेके जा रहे हैं। Without change in kinetic energy का मतलब काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट, इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट, वेलोसिटी कांस्टेंट, इसका एक्सेलरेशन कितना रहेगा, जीरो रहेगा, ठीक है। इस तो इसको अपन ऐसे, ये ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट को अपन ऐसे उठा के यूं लेके जा रहे हैं without change in kinetic energy gradually, ठीक है, एक्सेलरेट नहीं हो रहा है सिस्टम। तो उस टाइम, उस टाइम पर क्या होगा हमारे पास, एफ और एम जी क्या रहेंगे, दोनों बराबर रहेंगे। F will be equals to M G, वो किसकी कंडीशन है, इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, ये अपन अच्छे से जानते हैं, ठीक है। तो जब ऑब्जेक्ट को अपन इधर से इधर लेके जा रहे हैं तो हम लोग जानते हैं कि वर्क डन जो होता है, वर्क डन ऑन पाथ क्या है मेरे पास, ए सी की मैं बात कर देता हूं, तो वर्क डन ऑन ए सी की बात करूंगा तो क्या होगा, फोर्स इनटू क्या रहेगा, displacement in the direction of force. होता क्या है हमारे पास, कार्य क्या होता है, बल इंटू बल की दिशा में विस्थापन, या force into displacement in direction of force. तो डायरेक्शन किधर है अपने पास, फोर्स की डायरेक्शन ये रहा अपना कौन, फोर्स की डायरेक्शन, फोर्स की डायरेक्शन ये है। ए से सी में अगर अपन ए से सी में अगर अपन बात करते हैं तो ऑब्जेक्ट को अपन ऊपर लेके जा रहे हैं, ठीक है, इस तरह से इधर की तरफ लेके जा रहे हैं, बट अल्टीमेटली अपने पास ये है एफ। और displacement in direction of force की बात करूं तो इस डायरेक्शन में, इसका वर्टिकल डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट का इस जगह से इस जगह तक वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना है, तो वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट इस ऑब्जेक्ट का यहां पर कितना है, vertical displacement that is equals to कितना है, एच। तो ये कितना रह जाएगा तुम्हारे पास एच, और ये डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में ही है तो this will be plus F H. तो work done in AC will be equals to F, और एफ की वैल्यू कितनी है, एम जी इंटू कितना हो जाएगा एच, वो किसका रहेगा, प्लस का, एसी पाथ में।
अब बात करते हैं अपन एबीसी पाथ में। एबीसी पाथ में अपन इधर इस पाथ से ऐसे इक्विलिब्रियम में ऑब्जेक्ट को ऐसे लेके फिर ऐसे ऊपर आ रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा, तो इस केस में आप जब देखेंगे कि इस वर्क डन ऑन में बात कर रहा हूं किसमें, ए बी सी, उसकी अगर अपन बात करें तो वर्क डन यहां पर दो तरीके से कंबाइन होगा। एक तो ए से बी जा रहे हैं, फिर अपन वर्क डन कहां से कहां तक जा रहे हैं, बी से सी तक जा रहे हैं, ए से बी तक और बी से सी तक। ए से बी तक जाने में फोर्स तो लग रहा है ऊपर की तरफ, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उधर की तरफ, दोनों के बीच में एंगल कितना है 90 डिग्री, और 90 डिग्री होने पर इस पाथ पर वर्क डन कितना रहेगा, जीरो, ठीक है, एफ एस कॉस थीटा के अकॉर्डिंग, ठीक है। और अब अपन यहां पर आ गए हैं और अब फोर्स भी ऊपर की तरफ है और डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर की तरफ है, तो वर्क डन जो रहेगा force into displacement in the direction of force, तो फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना है, एच है, तो ये हो जाएगा मेरे पास work done A B C that will be equal to कितना हो जाएगा मेरे पास एफ इंटू एच। एफ की वैल्यू कितनी है एम जी और एच तो एच, तो दोनों पाथ पर वर्क डन क्या रहेगा हमारे पास, सेम रहेगा, ठीक है। तो same for both the paths. आप चाहें तो इसको प्रॉपरली कैलकुलेट कर सकते हैं। प्रॉपरली कैलकुलेट करने के लिए आप डिस्प्लेसमेंट ये कंसिडर करें तो फोर्स ऊपर की तरफ, डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कितनी है एस है, और इनके बीच में एंगल भी कितना है, एंगल कितना है अपने पास 90 माइनस थीटा, अपने को सब कुछ मेंशन करके रखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर इस वर्क की बात कर रहा हूं मैं, ये जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उसके लिए work that is equals to force displacement cos कितना हो जाएगा 90 माइनस थीटा, और F into S cos 90 minus theta जो रहेगा वो कितना हो जाएगा साइन थीटा, और S sine theta, this S sine theta, S cos theta इधर और एस साइन थीटा इधर, तो एस साइन थीटा की वैल्यू वापस से किसके बराबर हो जाएगी, एच के बराबर हो जाएगी। क्या बात समझ आ रही है? तो यहां पर work done will be same for both the paths. Are you getting this point? ठीक है, तो चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 21। 21 तो सिंपल अच्छा सा क्वेश्चन है। वैसे भी अपन देख सकते हैं फोर्स जो है वो ग्रेविटेशन फोर्स से बैलेंस हो रहा है, ग्रेविटेशन फोर्स से बैलेंस हो रहा है, ग्रेविटेशन कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड है, तो कंजर्वेटिव फोर्स में, कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड में क्या होता है, वर्क डन जो है वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड करता है, पाथ पर डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, चलेंगे अपन क्वेश्चन नंबर 22 पर। Question number 22, question number 22, the diameter of flywheel increases by कितना है 1%, what will be the percentage increase in the moment of inertia of the axis of symmetry. ठीक है, तो percentage increase in moment of inertia, moment of inertia क्या होता है हमारे पास, एक्सिस ऑफ सिमेट्री, तो moment of inertia will be proportional to क्या रहेगा मेरे पास, या आर स्क्वायर, या अपन ये बोल सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट के लिए फ्लाईव्हील या एक तश्तरी के लिए बोला जा रहा है, तो अगर मैं डिस्क कंसिडर करूं तो ये क्या हो जाएगा, आई is equal to मेरे पास क्या हो जाएगा, एम आर स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा टू। तो अल्टीमेटली जो बात आ रही है, मैं अगर डायमीटर की टर्म में बात करूं, आप प्रोपोर्शनलिटी की बात करें, प्रोपोर्शनलिटी कितना हो जाएगा एम आर स्क्वायर, और आर को मैं डायमीटर की टर्म में बात करूं तो ये हो जाएगा मेरे पास एम, इसको लिख सकते हैं अपन डी बाई टू का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। तो यहां पर अगर अपन देखें तो फिर से I will be proportional to क्या हो जाएगा मेरे पास डी स्क्वायर, ठीक है। और परसेंटेज चेंज जड़त्व आघूर्ण के मान में प्रतिशत वृद्धि, तो delta I upon I will be equal to क्या हो जाएगा मेरे पास twice of delta D upon क्या रहेगा डी। तो ये टू, इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है वन परसेंट, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया में कितना परसेंटेज चेंज होगा टू परसेंट। सिंपल, ऐसा नहीं होगा, आप हमेशा ध्यान रखें कि परसेंटेज चेंज जितना डायमीटर में होगा उतना ही परसेंटेज चेंज रेडियस में होगा, हाफ नहीं होगा परसेंटेज चेंज में। रेडियस हाफ होती है पर डायमीटर और रेडियस के लिए अपन लिख सकते हैं d will be equal to क्या होता है टू are, पर अगर परसेंटेज चेंज की बात करें तो delta D upon D will be equal to delta delta R upon क्या रहेगा आर। तो रेडियस के अकॉर्डिंग भी सॉल्व करें तो इस चीज को आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है। रेडियस का परसेंटेज चेंज आधा नहीं होता है, ठीक है। This will be two percent. Twenty two के बाद चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। Question number twenty three, a solid spherical ball, solid sphere है, rolls on the table without slipping, then the fraction of its total internal energy, total energy associated with the rotation is। एक ठोस गोलाकार गेंद टेबल पर बिना फिसले लुढ़क रही है तो इसकी ऊर्जा का वह भाग जो घूर्णन से संबंध होगा क्या होगा? के रोटेशनल अपॉन के टोटल की बात करें तो के रोटेशनल वन बाई टू आई क्या होता है ओमेगा स्क्वायर अपॉन ये हो जाएगा one by two M V square, ये होता है वन प्लस क्या रहेगा हमारे पास K square upon R square, ठीक है। इसको अगर अपन सॉल्व करें तो ये तुम्हारे पास कितना बन जाएगा one by two M V square और इधर बन जाएगा तुम्हारे पास क्या के स्क्वायर, क्योंकि आई को कितना लिख सकते हैं एम के स्क्वायर लिख सकते हैं, तो this will be K square upon omega को क्या लिख सकते हैं we upon are लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास K square upon R square upon ये हो जाएगा one by two M V square K square upon क्या हो जाएगा one plus one plus K square upon R square. Half M V square से half M V square cancel. वैसे ये फॉर्मूला आप लोग को याद होगा K rotation upon K, that is K square upon R square upon one plus ये हो जाएगा मेरे पास K square upon R square, ठीक है। अब कौन दे रखा है अपने को, सॉलिड स्फीयर दे रखा है। सॉलिड स्फीयर के लिए क्या होता है, सॉलिड स्फीयर के लिए K square upon R square two by क्या रहेगा फाइव अपॉन वन प्लस कितना हो जाएगा ये टू बाई फाइव, तो ये बन जाएगा टू बाई फाइव, पांच और दो सेवन बाई कितना हो जाएगा फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल, रिजल्ट आएगा आपके पास two by seven, two by seven. तो ट्वेंटी थ्री का आंसर नंबर हो जाएगा two, which will be two by seven, two by seven. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर। Twenty four, ये होता है an inclined plane makes angle 30 degree with the horizontal, a ring rolling down this inclined plane from rest without slipping has a linear acceleration which is equal to. एक, एक नत्तल क्षितिज 30 डिग्री का कोण बनाता है एवं एक वलय इस पर विरामावस्था से बिना फिसले लुढ़कता है। एक वलय इस पर विरामावस्था से बिना फिसले क्या कर रहा है, लुढ़क रहा है, तो इसका रैखिक त्वरण क्या होगा। ठीक है, इंक्लाइन प्लेन जिसका एंगल कितना है अपने पास 30 डिग्री है, एक रिंग है जो slipping without, it is rolling, rolling down without क्या है, स्लिपिंग है, ठीक है, स्लिप नहीं हो रहा है, रोल करते हुए आ रहा है। और रोटेशनल मोशन में रोलिंग के लिए अगर अपन इंक्लाइन प्लेन पर रोलिंग का जो एक्सेलरेशन का एक्सप्रेशन है, ये थोड़े से फॉर्मूले हैं जो याद रखने पड़ेंगे। ये रहता है अपने पास जी साइन थीटा अपॉन रहता है वन प्लस ये रहेगा के स्क्वायर अपॉन क्या रहेगा आर स्क्वायर. तो अब लिखते हैं ए की वैल्यू जी, तो जी साइन एंगल कितना दे रखा है तुमको 30 अपॉन वन प्लस कौन दे रखा है रिंग, और रिंग के लिए के स्क्वायर अपॉन are square की वैल्यू होती है 1, ring के square upon R square 1, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरे पास जी साइन 30 की वैल्यू एक बटा दो बटा कितना हो जाएगा 2, तो this will be G by कितना हो जाएगा 4, जी बाई 4। तो इसका आंसर रहेगा अपने पास कितना जी बाई 4। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर नंबर रहेगा 4, जी by 4। Question number 25, question number 25, A liquid drop, uh, liquid drops are falling slowly one by one from a vertical glass tube. Uh, establish the relation between weight of the, uh, weight W of the drop, surface tension T and radius R of the drop. एक ऊर्ध्वाधर कांच की नलिका से एक एक कर बूंदें नीचे की ओर गिरती हैं, ठीक है। अ, बूंद के बाहर पृष्ठ तनाव टी तथा नलिका की त्रिज्या के मध्य संबंध होगा, ठीक है। हमारे पास ऊर्ध्वाधर ये है, अपने पास क्या है, एक कांच की नलिका है और इसमें से ऐसे ड्रॉप्स जो हैं वो ऐसे धीरे-धीरे एक एक कर क्या हो रही हैं, नीचे की तरफ गिर रही है, ठीक है, ऐसे। तो इस टाइम पर अगर अपन बात करें तो इस ड्रॉप की जो फाइनल कंडीशन इक्विलिब्रियम वाली है, जब ये इनिशियली रेस्ट पर u equals to 0 से यहाँ से गिरना शुरू करेगी, ठीक है, फ्री फॉलिंग टाइप से, तो उस टाइम पर क्या रहेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में ये सिचुएशन रहेगी। इधर क्या रहेगा हमारे पास mg, जो इसका क्या रहेगा हमारे पास वेट रहेगा, और ऊपर की तरफ जो रहेगा वो सरफेस टेंशन की वजह से इस पर ऊपर की तरफ फोर्स लगेगा एफ टी, ठीक है। रेडियस ऑफ ट्यूब जो है वो अपने पास कितना है, आर है। तो इसके लिए अगर अपन बात करें, ये जो ड्रॉप गिरने वाली है जो यहाँ से आगे जाके बनेगी, ठीक है, उसके लिए ये सिचुएशन, या अगर मैं इस डायग्राम को अगर अपन प्रॉपरली बनाए तो ये इस तरह से यहाँ से गिरने वाली है, ठीक है, और इस पर टेंशन क्या रहेगा, ऊपर की तरफ सरफेस टेंशन की वजह से फोर्स एफ टी, और डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या रहेगा, weight, and this F T will be equal to क्या हो जाएगा, डब्ल्यू। ये रेडियस अपने पास कितनी है, आर है, तो अगर अपन यहाँ पर बात करें तो एफ टी की वैल्यू क्या होती है, F T force surface tension into length over which this force, this surface tension is covering. तो हमारे पास क्या हो जाएगा, लेंथ कितनी है ये, ये टोटल लेंथ कितनी है, 2 pi R into surface tension. ये क्या होता है, एफ टी क्या होता है, that is T into L, और एल क्या है, that effective length over which over which the surface of the liquid is contact, uh, और, uh, is applying the force, surface of the liquid is applying the force. तो लेंथ कितनी है, ये रहेगी लेंथ, क्योंकि ये पूरी ट्यूब से इस पूरी सर्कमफेरेंस पर ये लिक्विड क्या होगा, यहाँ पर कांटेक्ट में रहेगा। तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, 2 pi R, 2 pi R into T will be equal to W, 2 pi R into T will be equal to W, this will be the answer. वैसे बाकी सारे रिलेशन डायमेंशनली भी सही नहीं है, डायमेंशन के आधार पर भी बाकी सारे जो रिलेशन है वो करेक्ट नहीं है सरफेस टेंशन के लिए अगर अपन बात करें तो। तो this will be question number 25। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 26 पर। 26 पर When heat is added to the system, which of the following is not possible? जब किसी निकाय को ऊष्मा दी जाती है तो क्या संभव नहीं है? तो फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग अगर अपन हीट सप्लाई कर रहे हैं तो क्या होगा, इंटरनल एनर्जी चेंज हो सकती है, वर्क डन हो सकता है, इनमें से <clears throat> एक एक चीज हो सकती है, एक एक चीज भी हो सकती है। तो हीट सप्लाई करने पर internal energy of system increases, ये हो सकता है, केवल यही हो सकता है। Work is done by system, केवल ये भी पॉसिबल है। अगर अपन बात करें internal energy increases and also work is done by system, ये दोनों साथ में भी हो सकते हैं, ठीक है। पर हीट सप्लाई करो, neither internal changes and nor is work done by system, तो ये तो अपना फर्स्ट लॉ क्या हो जाएगा, फेल ही हो जाएगा। तो this system is not, this point is not possible, आपको पूछा गया है नॉट पॉसिबल, तो थर्ड इज नॉट पॉसिबल। इनमें से कुछ ना कुछ तो होगा ही होगा, ठीक है भाई। चीज आपको हीट सप्लाई कर रहे हो, कम से कम गर्म तो होगा ही ना वो, तो इंटरनल एनर्जी तो इंक्रीज होगी होगी, ठीक है। तो neither internal energy increases nor work done by system, ये चीज नहीं होनी है, तो दिस इज नॉट पॉसिबल। 26 का आंसर नंबर रहेगा 3। चलते हैं अपन 27 पर। 27, the displacement of the particle varies according to the relation 4 cos pi t plus sin 4 sin pi t। इसको अगर एक्सपांड करके लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये 4 cos pi t plus क्या हो जाएगा, 4 sin pi t, ठीक है। The amplitude of the particle will be, तो इसको फेजर डायग्राम के अकॉर्डिंग सॉल्व करें तो पाई टी पर अगर अपन देखें साइन के अकॉर्डिंग तो ये कितना है अपने पास 4 का, कौन सी लोकेशन है ये, पाई टी लोकेशन पर साइन के रेस्पेक्ट में चल रहे हैं। तो कॉस वाला जो रहेगा वो 90 डिग्री फेज शिफ्ट में क्या रहेगा, आगे रहेगा, 90 डिग्री फेज शिफ्ट में ये रहेगा आगे, और ये भी कितने का मैग्नीट्यूड है इसका, फोर का। तो फेजर्स के अकॉर्डिंग अगर अपन सॉल्व करते हैं तो इनका जो रिजल्टेंट बनना है उसका जो एम्पलीट्यूड रहेगा that will be under root of कितना हो जाएगा, फोर स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा, फोर स्क्वायर, तो this will be four root two amplitude, ठीक है। और इसका यहाँ पर फेज अगर अपने को फाइव चाहिए तो फाइव अपने पास ये फोर, ये भी फोर, तो ये पैंतालीस डिग्री हो जाएगा, तो पाई टी प्लस कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो amplitude will be four root two. अगर तुमको इसकी मोशन की इक्वेशन चाहिए तो amplitude is four root two sine, ये बन जाएगा मेरे पास कितना, पाई टी प्लस कितने डिग्री आगे है इस साइन से, कितना आगे है ये पैंतालीस डिग्री, तो पाई टी प्लस कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। ये उस पार्टिकल की एसएचएम की करेक्ट इक्वेशन रहेगी। डन, फोर रूट टू। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर। Twenty eight, if the distance between the sun and the earth increase to three times the three times the original distance, then attraction between the two planets will be. यदि सूर्य तथा पृथ्वी के मध्य दूरी वास्तविक दूरी की तीन गुना हो जाती है तो मध्य आकर्षण बल, ये तो एकदम स्ट्रेट मामला है। F is proportional to क्या होता है, R one upon R square, F is equals to G M one M two upon क्या रहेगा, आर स्क्वायर. आर को क्या करना है अपन, that is three times, तो मैं बात करूं F dash that will be equals to R, तो नीचे कितना आ जाएगा थ्री आर का क्या हो जाएगा स्क्वायर, ये हो जाएगा पहले वाला एफ, ठीक है, और ये आ जाएगा तुम्हारे पास इसका R square. F is inversely proportional to R. तो एफ डैश की जब बात कर रहे हैं तो बाद वाली कंडीशन में आर थ्री आर हो गया है, पहले वाली कंडीशन में आर न्यूमरेटर में चला जाएगा। और अगर अपन बात करें F dash upon F that will be equal to R से आर कैंसिल और this will be one by कितना हो जाएगा ये थ्री, तो ये हो जाएगा नाइन। तो अगर अपने एफ डैश चाहिए then F dash will be equal to F upon कितना हो जाएगा नाइन, ठीक है। और एफ डैश की वैल्यू अगर अपन देखें तो ये वन बाई नाइन को अगर अपन देखें तो this will be approximately point one one, ठीक है, और ये बन जाएगा एफ। तो एफ की वैल्यू अगर मैं हंड्रेड ले लेता हूँ, ठीक है, तो एफ डैश जो हो जाएगा इसको मैं हंड्रेड चूज करूं परसेंटेज के टर्म्स में बात करने के लिए तो ये कितना आ जाएगा इलेवन आ जाएगा। तो हंड्रेड से इलेवन की अगर अपन बात करें तो कितना हो जाएगा एट्टी नाइन परसेंट ये क्या हो जाएगा कम हो जाएगा। इसको आप सॉल्व करके चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये अप्रोक्सीमेट वैल्यूज मैंने लिखी है। One by nine is point one one, भाई वन बाई टेन क्या होना है पॉइंट वन होना है, तो नाइन को मैंने कम किया तो यहाँ से थोड़ा सा मैंने इसको बढ़ा दिया तो पॉइंट वन वन। तो हंड्रेड से अपन कहाँ पर आ चुके हैं इलेवन पर आ चुके हैं, तो नाइन्टी और एक और कम this will be eighty nine, तो एटी नाइन परसेंट क्या होगा कम होगा। सिंपल क्वेश्चन, ट्वेंटी एट का आंसर नंबर रहेगा four, eighty nine percent decrease. The maximum amount of heat that can be given to one gram of water without change in temperature. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ग्राम जल को बिना ताप में परिवर्तन किए दी जा सकने वाली अधिकतम ऊष्मा की मात्रा होगी। एक तो बात चल रही है जल, ठीक है, पानी जो है वो ये है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का कौन है, वाटर है, ये है मेरे पास कौन, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का वाटर। अगर इससे पहले बात करें तो इधर क्या जाएगा तुम्हारे पास, आइस जाएगा, ठीक है। अगर मैं 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी को हीट सप्लाई करता हूं तो पानी गर्म होगा। 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर आइस को हीट सप्लाई की जाए तो उसकी स्टेट चेंज होगी, ठीक है। पर आपको पानी के लिए बात की जा रही है और अपने को यह भी बोला है कि आपको टेम्परेचर चेंज नहीं होना है, यानी कि पानी अगर टेम्परेचर चेंज नहीं होना है, टेम्परेचर चेंज नहीं होना है यानी कि पानी की स्टेट चेंज करनी है हीट सप्लाई करने पर। हीट सप्लाई करने पर पानी की स्टेट चेंज कब होगी या वाटर की स्टेट चेंज कब होगी, जब वो वेपोरेट हो रहा होगा, ठीक है, या बॉइलिंग पॉइंट पर होगा। तो कहने का मतलब वाटर होना चाहिए इस जगह पर कि अब इसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, इसकी बस क्या होनी है, स्टेट चेंज हो, और ये किसमें कन्वर्ट होने वाला है, स्टीम में कन्वर्ट होने वाला है, ठीक है। क्या बात समझ में आ रही है? और सारा का सारा पानी 1 ग्राम वाटर है और ये जो है ये सारा का सारा किसमें कन्वर्ट हो, ये सारा का सारा स्टीम में कन्वर्ट हो। इस पूरे प्रोसेस में पानी का टेम्परेचर अगर अपन बोले, टेम्परेचर की अगर अपन बात करें तो टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट बनना रहेगा, केवल वहां पर क्या होगी, स्टेट चेंज होगी। तो अपने को ये बोलना है कि पानी की state change without change in state, without change in temperature, temperature change नहीं होने, तो अगर तुम 0 डिग्री से लेकर 100 डिग्री के बीच में पानी को अगर हीट सप्लाई कर रहे हैं तो टेम्परेचर तो चेंज होगा ही होगा। 0 डिग्री से नीचे पानी नहीं रहेगा। अगर अपन यहां पर बात करें तो 0 डिग्री पर आइस को अगर अपन 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर अगर अपन हीट सप्लाई करते हैं तो वो वाटर में कन्वर्ट होगा और फिर यहां पर उसका क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, ठीक है। तो पानी को हीट सप्लाई करने पर उसका टेम्परेचर चेंज नहीं हो, इसका मतलब उसका वेपोराइजेशन शुरू होने वाला है। और वो पानी लिक्विड कहां पर है, इस जगह पर है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर। और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर टेम्परेचर चेंज नहीं होने के लिए 1 ग्राम वाटर को आप जो मैक्सिमम हीट दे सकते हैं कि वो किसमें कन्वर्ट हो जाए, बिना टेम्परेचर चेंज के स्टीम में कन्वर्ट हो जाए, that will be equals to Q is equals to M into कितना रहेगा, LV, latent heat of vaporisation. क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, M that is 1 ग्राम, ठीक है, और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन रहता है 540 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है। तो ग्राम से ग्राम कैंसिल, और जो मैक्सिमम हीट अपन दे सकते हैं विदाउट, बिना ताप में परिवर्तन किए जा सकने वाली अधिकतम ऊष्मा की मात्रा, तो ये क्या हो जाएगा, स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा, and that will be 540 calorie. 540 calorie को अगर अपन कन्वर्ट करें तो ये हो जाएगा 4.2 जूल, और इसको अगर अपन देखें तो ये कितना हो जाएगा, 2268 जूल। इसको अगर अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका रिजल्ट जो बनेगा वो ये वाला बनेगा, ठीक है। आप इसको मल्टीप्लाई कर, पांच चौक बीस, बीस के आसपास आएगा, तो 20 के आसपास तो ये क्या है, बाईस अड़सठ ही है। Are you getting this point? ठीक है, तो एक सिंपल बट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। 29 का आंसर नंबर रहेगा 1। Are you getting this point? चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 30 पर। Question number 30, question number 30, the velocity of particle depends upon time t according to this equation v is equals to ऐसा ऐसा ऐसा। एक कण का वेग समय टी पर निम्न प्रकार से निर्भर करता है। भौतिक राशियां जो ABCD द्वारा प्रदर्शित की जाती है उनका क्रम होगा, ठीक है, या the physical quantities which are represented by ABCD are in the following order. तो देखते हैं, डी की बात करते हैं। डी जो है वो टी के साथ में ऐड हो रहा है, तो डी और टी की डायमेंशन सेम रहेगी, तो डी तो सीधा सीधा क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, टाइम हो जाएगा, ठीक है। इधर ये क्या है तुम्हारे पास, मीटर पर सेकंड है, इधर ये सेकंड आ चुका है, तो ये जो बनना चाहिए ये क्या बनना चाहिए, मीटर बनना चाहिए। तो सी जो है वो बनना चाहिए मीटर, या इसको मैं बोल सकता हूं ये क्या बनना चाहिए, डिस्टेंस बनना चाहिए, ठीक है। अगर मैं बी की बात करूं तो बी, बी इंटू टी, इधर क्या बन रहा है, मीटर पर सेकंड, तो बी इंटू टी जो है वो क्या बनना चाहिए, मीटर पर सेकंड बनना चाहिए। ये सेकंड है तो बी जो बनेगा, ये टाइम है, ये किसमें रहेगा, सेकंड में रहेगा, सेकंड को नीचे भेजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो बी जो बनेगा वो बनेगा तुम्हारे पास एक्सेलरेशन, ठीक है। और अगर अपन ए इंटू बी की बात करें तो इधर क्या है तुम्हारे पास, metre per second, that is equal to under root of A into B क्या है तुम्हारे पास, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो squaring both the side, metre square per second square, A ये हो जाएगा metre per second square, metre से एक मीटर कैंसिल, सेकंड स्क्वायर से सेकंड स्क्वायर कैंसिल, ए की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी, मीटर आएगी। तो ए जो बनना है वो तुम्हारे पास क्या बनना है, मीटर, या ये क्या बनना है, डिस्टेंस। तो एबीसीडी का ऑर्डर रहेगा distance, acceleration, distance, time, distance, acceleration, distance, time. Thirty one का आंसर रहेगा answer number two, distance, acceleration, distance and time. तीस का आंसर नंबर दो। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन चलते हैं, क्या बोल रहा है, a body is dropped from height hundred metre, at what height velocity of the body will be equal to the one half of the velocity when it hits the ground. Okay, हमें जो बोला हुआ है कि एक वस्तु जो है वो सौ मीटर ऊंचाई, हमारे पास अगर अपन ऊंचाई की बात करें तो क्या कंडीशन रहेगी, चलो चेक करते हैं। ये अपने पास सिचुएशन है कि ये ऑब्जेक्ट जो है ये हंड्रेड मीटर हाइट से अपन क्या कर रहे हैं, ड्रॉप कर रहे हैं। ये हो गया तुम्हारे पास कितना, हंड्रेड मीटर, ठीक है। और अगर इसको ड्रॉप किया है तो इस ये यहां पर स्ट्राइक करने का जो वेलोसिटी है या when it hits the ground, पृथ्वी पर टकराने का जो वेग है उसको मैं बोल देता हूं माना v है। तो आपको ये बताना है कि वह बिंदु क्या होगा या वह बिंदु क्या होगा या उस बिंदु की ऊंचाई यहां से क्या होगी जिसके लिए यहां पर वेग कितना हो, v बटा दो हो, ठीक है। तो चलते हैं, पहले तो इक्वेशन की बात कर लेते हैं। इधर डिस्टेंस दे रखी है, इनिशियल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी है हमारे पास, तो क्या यूज करेंगे, v square that is equal to u square plus क्या हो जाएगा, टू ए एस। अगर अपन पहले final velocity v square will be equal to, ये कितना हो जाएगा मेरे पास, यहां से डिस्प्लेसमेंट की बात हो रही है, initial velocity zero, dropped from है, ठीक है, और इधर हो जाएगा मेरे पास कितना, टू जी डिस्प्लेसमेंट एस। या v की अगर अपन बात करें तो v कितना हो जाएगा मेरे पास, under root two G S.
ठीक है, अब अपने को इस पॉइंट की अगर यहां से बात करनी है तो यहां से अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो ये मेरे पास हो जाएगा लेट्स से एस वन बोल देता हूं, और ये मेरे पास हो जाएगा, मेरे पास ये हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट एस टू। ठीक है, और उस टाइम पर वेलोसिटी अपने को v2 की वैल्यू क्या दे रखी है, v by two, और ये दे रखा है मेरे को कितना, v1 की वैल्यू क्या दे रखी है, v दे रखी है। जब अर्थ पर टकराने की बात हो रही है तो मैं यहां से देख सकता हूं कि v is proportional to कितना अपने पास, अंडर रूट एस, जिसके लिए अगर अपन चलते हैं तो मैं लिख सकता हूं v2 upon v1 that will be equal to ये हो जाएगा अंडर रूट ऑफ क्या हो जाएगा S two upon S one. ठीक है, v2 की वैल्यू कितनी रखी है, this is v by two जब आप इंटरमीडिएट पोजीशन पर हैं। v1 initial condition क्या बोल रखी है, या अर्थ पर टकराने की वेलोसिटी को मैं बोल देता हूं ये कितनी है, v है। इधर अगर अपन देखें तो S2 की वैल्यू अपने को पता करनी है और S1 की वैल्यू जो देखेंगे तो S1 कितना हो जाएगा, यहां से यहां तक का डिस्प्लेसमेंट जो हो जाएगा टावर की हाइट के बराबर। ठीक है, तो S1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास 100। तो यहां से v से v cancel, square करूंगा मैं, स्क्वायर करने पर S2 upon hundred की वैल्यू जो आ जाएगी वो मेरे पास कितनी आ जाएगी, that will be one by four. या S2 की वैल्यू बोले तो S2 displacement will be equal to hundred upon four कितना आ जाएगा, 25 मीटर। कहने का मतलब पार्टिकल के लिए ये जो डिस्टेंस आ रही है उस टाइम पर पार्टिकल की ऊपर से लोकेशन क्या होगी, पार्टिकल इनिशियल पोजीशन से 25 मीटर तक डिस्प्लेस हुआ होगा। क्वेश्चन में अपने को पूछा है what will be the height of the height, at what height, तो अपने को अर्थ से हाइट पूछी है, किस ऊंचाई पर वस्तु का वेग, पृथ्वी पर टकराने का वेग, तो ऊंचाई पूछी हुई है, तो ऊपर से डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है 25 मीटर, तो नीचे से ये हाइट कितनी हो जाएगी 75 मीटर, तो अपने पास इसका रिजल्ट रहेगा 75 मीटर। ठीक है, तो 31 का आंसर नंबर रहेगा answer 4, that is 75 metre height from the earth. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, 32 पर। 32, 32 बोल रहा है a projectile with linear momentum p makes an angle theta with the horizontal, the change in momentum of the projectile when it returns to earth. ठीक है, एक प्रक्षेप्य जो है वो यहां से क्षितिज से p संवेग के साथ थीटा कोण पर फेंका गया है, तो आपको ये पूछा हुआ है कि इसका जब ये अर्थ पर रिटर्न होगा, जब ये अर्थ पर रिटर्न होगा तब इसका चेंज इन मोमेंटम कितना रहेगा। ठीक है, मोमेंटम की बात करें तो अभी इसका मोमेंटम इधर की तरफ है, ये ऐसे रहेगा, ये v velocity से अगर प्रोजेक्ट किया गया तो ये मोमेंटम कितना हो जाएगा mv। ये v से प्रोजेक्ट किया हुआ है तो अर्थ पर वापस ये कितने से आएगा, v पर आएगा, और इस टाइम पर मोमेंटम इधर की तरफ रहेगा। ठीक है, जिस एंगल पर इसको फेंका है ये इसी एंगल पर वापस आएगा, इसी एंगल पर वापस आएगा, कहने का मतलब ये एंगल कितना रहेगा थीटा। ठीक है, वैसे तो अपन यहां से यहां पर जानते हैं कि फर्स्ट टू लास्ट पॉइंट जो चेंज इन वेलोसिटी होती है वो कितनी होती है, टू we sine theta. अगर ऐसा नहीं तो आप ये देखो इस मोमेंटम का इधर वाला कंपोनेंट जो बनेगा मेरे पास कितना, पी कॉस थीटा। इस मोमेंटम का इधर वाला कंपोनेंट जो बनेगा वो क्या बन जाएगा मेरे पास, पी साइन थीटा। ठीक है, वापिस इसी मोमेंटम से ऑब्जेक्ट आ रहा है तो इस मोमेंटम का इधर की तरफ वापस से कंपोनेंट कितना हो जाएगा, P cos theta, और अब अपने पास इधर की तरफ अगर अपन देखें तो इस मोमेंटम का इधर वाला कंपोनेंट जो बनेगा वो कितना बन जाएगा, P sin theta. ठीक है, तो अब x component तो क्या है, कांस्टेंट है, और y component की डायरेक्शन क्या हुई है, चेंज हुई है। पहले डायरेक्शन ऐसे थी और y component अब इधर डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो गया है। तो इस डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव कंसिडर करूं तो x component तो क्या हो जाएगा, कांस्टेंट बन, बना हुआ है, और चेंज इन मोमेंटम अगर अपन देखें तो चेंज इन मोमेंटम जो रहेगा वो केवल y direction में हो रहा है, और वो क्या रहेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन is less से पॉजिटिव। तो फाइनल मोमेंटम कितना है, P sin theta minus initial momentum ऊपर की तरफ है y direction में, और वो उसको अपन क्या लिखेंगे, ये डायरेक्शन क्या रहेगी, this is direction negative direction, तो ऊपर की तरफ क्या हो जाएगा, माइनस पी साइन क्या हो जाएगा, थीटा। तो minus P sine theta minus minus plus, और अपने पास रिजल्ट बन जाएगा टू पी साइन थीटा। तो मोमेंटम चेंज जो रहेगा that will be two P sine theta. Thirty two का आंसर नंबर रहेगा थ्री। या यहाँ से यहाँ पर वेलोसिटी की भी बात करें तो फर्स्ट टू लास्ट पॉइंट जो चेंज इन वेलोसिटी होता है वो टू we sine theta होता है, तो उसके अकॉर्डिंग चेंज इन मोमेंटम कितना हो जाएगा, two P sine theta. Thirty two के बाद चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पर। थर्टी थ्री, थर्टी थ्री ये बोल रहा है, a rope of length 8 metre and linear density 0.5 kg is lying lengthwise on a horizontal smooth floor. It is pulled by a force of 12 newton. The tension in the midpoint would be. 8 metre की अपने पास क्या है, एक रोप है, ठीक है, ये 8 मीटर लेंथ है, ठीक है, 8 मीटर, और इसके लिए लीनियर डेंसिटी देखिए 0.5 केजी पर मीटर, 8 मीटर की ये लेंथ है और 8 मीटर की रोप है, और इसके लिए पर केजी पर मीटर लेंथ जो है, मास, मास कितना है, लीनियर डेंसिटी क्या होता है, that is M upon कितना है अपने पास एल, जिसकी वैल्यू कितनी दे दी है 0.5। तो अगर मैं एम की बात करूं तो कितना हो जाएगा, आठ इंटू पॉइंट पांच कितना हो जाएगा, ये 4 केजी हो जाएगा। तो इसका मास टोटल कितना हो चुका है अपने पास, 4 केजी। 4 केजी की अपने पास कितनी हो गई रोप, इस पर 12 न्यूटन का फोर्स लगाया है और सेंटर पर आपको टेंशन पूछा है, तो सेंटर के लिए अगर अपन बात करें तो ये सिस्टम कितने से एक्सेलरेट होगा, 12 न्यूटन का फोर्स, मास कितना है अपने पास, 4 केजी का है, ठीक है। तो अगर अपन यहाँ पर बात करें तो acceleration of the system will be equals to 12 upon कितना हो जाएगा, 4, जो बन जाएगा 3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब इस जगह पर जो टेंशन होता है वो क्या करता है कि इस जगह पर जो टेंशन रहेगा वो पीछे वाले सेक्शन को इसी एक्सेलरेशन से चलाने के लिए रेस्पॉन्सिबल रहेगा। अब पीछे वाला सेक्शन मिड पॉइंट पूछा हुआ है तो इसका टोटल मास कितना है, 4 केजी है, तो ये वाला जो सेक्शन रहेगा इस वाले सेक्शन के लिए अगर अपन देखें तो इसका मास कितना हो जाएगा अपने पास 2 केजी, और इस जगह का टेंशन जो है वो इस ऑब्जेक्ट को ए एक्सेलरेशन से चलाने के लिए क्या होगा, रेस्पॉन्सिबल रहेगा। तो टेंशन का अगर अपन इक्वेशन लिखें तो T will be equals to M, पीछे वाले सेक्शन का मास कितना है 2 केजी इंटू एक्सेलरेशन कितना है अपने पास ए, तो T will be equals to 2 into A की वैल्यू कितनी है अपने पास 3, तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना 6 न्यूटन। ठीक है, तो सिंपल सा मुद्दा, 6 न्यूटन इसका क्या बनेगा अपने पास आंसर बनेगा, तो 6 न्यूटन। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 33 के बाद चलते हैं 34 पर। 34, how many 2.5 KG bricks can carry up A staircase 3.6 meter high in 1 hour if a man works at the average rate of 9.8 watts. यदि एक घंटे में, अ, 2.5 केजी की कितनी ईंटें 3.6 मीटर ऊंचाई पर ऊपर ले जाई जा सकती है यदि व्यक्ति, अ, 9.8 वॉट की औसत दर से कार्य करता हो तो। ठीक है, पावर का क्वेश्चन है, सिंपल मुद्दा है। अपनी को ईंटें क्या लग, करनी है, कुछ सीढ़ियों पर ऊपर की तरफ लेके जानी है। ऐसे सीढ़ियों पर वैसे तो अपने पास ऐसे जा रहे हैं, तो अल्टीमेटली अपन क्या कर रहे हैं, यहाँ से mg की डायरेक्शन में अगर अपन देखें तो mg की डायरेक्शन में अपन कुछ h height तक ऊपर जा रहे हैं। ठीक है, अगर अपन पावर की बात करते हैं तो पावर क्या होता है, average power, P average that is equal to क्या होता है, डेल्टा W upon क्या रहेगा, डेल्टा टी। ठीक है, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अपन ऊपर लेके जा रहे हैं एक m मास की ऑब्जेक्ट को अगर अपन ऊपर लेके जाते हैं तो उसमें वर्क कितना रहेगा, m मास की एक ब्रिक को, एक ईंट को अपन ऊपर लेके जा रहे हैं तो उसमें m work कितना होगा, mgh। ठीक है, और इतनी कितनी ईंटें लेके जा रहे हैं उसके लिए मैं क्या कर देता हूं, let us consider हम लोग क्या कर रहे हैं, n ईंटों को h ऊंचाई पर लेके जा रहे हैं तो इसमें टोटल वर्क कितना होगा, n into M G H। एक ब्रिक को लेके जाने में कितना वर्क करना पड़ता है, mgh। ठीक है, तो n BRICS को लेके जाने में कितना वर्क करना पड़ेगा, n into M G H upon अपने पास टाइम टेकन। ठीक है, P की वैल्यू आपको दे रखी है that is 9.8, n की वैल्यू अपने को पता करनी है, m की वैल्यू 2.5 केजी की एक ईंट है, g की वैल्यू अपन 9.8 रखेंगे और h की वैल्यू जो है कितनी हाइट पर ले जाना है, 3.6 मीटर हाइट पर ले जाना है, अपॉन t। T कितना है, एक घंटा है, एक घंटे का मतलब कितना होता है सेकंड में अगर अपन देखें तो ये कितना हो जाएगा 3600 सेकंड्स। 9.8 से अपने पास क्या हो जाएगा, 9.8 कैंसिल, इधर अगर अपन बात करें तो ये बन जाएगा मेरे पास इधर ये ऐसा 36 से इसको कैंसिल करूंगा तो this will be 1000, या अगर मैं अब n की बात करूं तो इसको इधर भेज देते हैं 2.5 n that will be equals to कितना बन जाएगा 1000, या n की वैल्यू बात करें तो ये बन जाएगा 1000 बटा कितना बन जाएगा ये, सॉरी 1000, या चलो इसको जीरो उड़ा देता हूं तो ये कितना हो जाएगा 10,000 हो जाएगा। ठीक है, तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी टेन, 10,000 अपॉन कितना हो जाएगा 25, 25 से 100 को कैंसिल करूंगा 4 टाइम्स तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना 400। तो n की वैल्यू आपके पास बनेगी कितनी 400 ब्रिक्स। ठीक है, तो हमारे पास कितने ब्रिक्स को, को अपन एक घंटे में ऊपर लेके जा सकते हैं, 400 ईंटों को अपन ऊपर लेके जा सकते हैं। 34 का आंसर नंबर हो जाएगा 4। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। 35, A disc is rolling without slipping on a frictionless surface. C is the center and Q and P are two points equidistant from the, uh, from C. ठीक है, let P, Q and C be the magnitudes of velocity of point P, Q and C, then इनमें क्या रिलेशन रहेगा। मुद्दा ये है कि अपने को सिचुएशन में ये ऑब्जेक्ट जो है ये अभी यहाँ पर हॉरिजॉन्टल फ्रिक्शनलेस सरफेस पर रोलिंग मोशन में है, और रोलिंग मोशन में अपने को ये बोला हुआ है कि ये इसका सेंटर ऑफ मास है और P और Q जो है वो दोनों इक्वल डिस्टेंस पर दो पॉइंट्स हैं, तो इनके वेलोसिटीज का क्या रिलेशन रहेगा। ठीक है, वेलोसिटीज की बात करें तो अभी ये सर्कुलर पाथ पर रहेंगे, तो वैसे तो देखें तो इसका वेलोसिटी तो इधर की तरफ रहेगी, इसकी वेलोसिटी जो रहेगी ये सर्कुलर पाथ पर भी है और लीनियरली भी आगे चल रहा है। तो Q की वेलोसिटीज के लिए, वेलोसिटी के लिए अगर अपन बात करें तो इसकी सर्कुलर मोशन ये ऐसे, ठीक है, इसके पास लीनियर वेलोसिटी जो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है, और इसके बाद इसके पास जो सर्कुलर मोशन वाली जो वेलोसिटी रहेगी वो ये वाली टेंजेंशियल रहेगी, तो इनका रिजल्टेंट जो रहेगा वो Q की वेलोसिटी रहेगी। P की वेलोसिटी की बात करें तो इस P के पास लीनियर वेलोसिटी जो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है, और P की जो वेलोसिटी रहेगी वो इधर की तरफ हमारे पास सर्कुलर मोशन की वजह से इसकी इधर की तरफ वेलोसिटी रहेगी, और इन दोनों का जो रिजल्टेंट रहेगा ये P की नेट वेलोसिटी रहेगी। This will be VP, this will be VQ and this will be VC। तो इनमें से कौन ज्यादा रहेगा कौन कम रहेगा इसकी अगर अपने को बात करनी है तो अगर अपन यहाँ पर देखें तो एक कॉन्सेप्ट अपन यहाँ पर यूज करेंगे, just simple instantaneous axis of rotation का कॉन्सेप्ट। यहाँ पर ये जो रोलिंग मोशन में लोएस्ट पॉइंट जो है ये मोमेंटरली अभी किस पर है, रेस्ट पर है, ठीक है, और हम लोग इस ऑब्जेक्ट, इस पॉइंट के अबाउट इसको हम लोग इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन बोल सकते हैं, इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन। इसके अबाउट आप इस पूरे ऑब्जेक्ट को रोटेशनल मोशन में कंसिडर कर सकते हो। इसके अबाउट ये पूरा ऑब्जेक्ट ओमेगा वेलोसिटी से क्या कर रहा है, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से क्या चक्कर लगा रहा है। तो किसी भी पार्टिकल की वेलोसिटी देखें तो इसको मैं यहां से ज्वाइन करता हूं तो इस लाइन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में P की वेलोसिटी रहेगी, VP देखो इधर जा रही है, ठीक है। इसको मैं यहां से ज्वाइन करता हूं तो VC जो जाएगा इधर जाएगा, और इस वाले पॉइंट को अगर मैं यहां से ज्वाइन करता हूं तो ये VQ जो जाएगा वो इसके परपेंडिकुलर इधर की तरफ जाएगा। हम जानते हैं V is equals to क्या रहता है, V is equals to omega R, और पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट ओमेगा एक सेम सेम एंगुलर वेलोसिटी से इस पॉइंट के अबाउट रोटेशनल मोशन में कंसिडर किया जा सकता है। ये इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन की डेफिनेशन होती है कि इस एक्सिस के अबाउट पूरा ऑब्जेक्ट जो है वो ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से सर्कुलर मोशन में कंसिडर किया जा सकता है, ठीक है। या इसको पूरे ऑब्जेक्ट के लिए अगर अपन बोले तो इसको रोटेशनल मोशन में कंसिडर हम लोग कर सकते हैं। इसकी जो रोटेशनल प्लस ट्रांसलेशनल मोशन है उसको आप रोटेशनल मोशन में कंसिडर कर सकते हो about instantaneous axis of rotation, ठीक है। तो अब अपन जानते हैं v is equals to क्या रहता है, ओमेगा आर, जिसमें अगर अपन देखें तो ओमेगा सबके लिए सेम है, और अगर अपन यहाँ पर बात करेंगे तो इन पॉइंट्स के लिए आर की अगर अपन बात करें तो आर, ये पी जो है, पी पॉइंट जो रहेगा वो हमारे पास क्या रहेगा, इधर इसके सबसे पास में है, C कंपैरेटिवली थोड़ा सा दूर है और Q सबसे ज्यादा दूर है, तो R P जो है वो सबसे कम है, ठीक है, R जिसका कम रहेगा उसकी वेलोसिटी भी क्या रहेगी, कम रहेगी, ठीक है। तो ये P जो है वो इंस्टेंटेनियस एक्सिस के पास में है, Q कंपैरेटिवली ज्यादा, C कंपैरेटिवली ज्यादा डिस्टेंस पर और Q सबसे ज्यादा डिस्टेंस पर है। तो अगर इनकी वेलोसिटीज के लिए अगर अपन बात करें तो अगर R सबसे कम किसका है, VP, तो हमारे पास क्या रहेगा, VP will be less than क्या हो जाएगा, VC will be less than क्या हो जाएगा, VQ। ये हमारा ऑर्डर रहेगा। और VQ will be greater than क्या हो जाएगा, VC will be greater than क्या हो जाएगा, VP। इसका आंसर रहेगा फर्स्ट, ठीक है। अगर नहीं तो आप यहाँ पर इन वेलोसिटीज के रिजल्टेंट्स के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर इसको देख सकते हैं। इसकी वेलोसिटी इधर की तरफ, इसकी वेलोसिटी का रिजल्टेंट जो रहेगा ये क्या हो जाएगा, कम बन जाएगा। तो इसका, इसका मैग्नीट्यूड क्या रहेगा, कम, इसका मैग्नीट्यूड कंपैरेटिवली क्या रहेगा, ज्यादा, और इसका मैग्नीट्यूड क्या रहेगा, सबसे ज्यादा रहेगा। तो दोनों तरीके से अपन ने देखा। अगर आप इसको ट्रूली रोटेशनल प्लस ट्रांसलेशनल से सॉल्व कर रहे हो तो इस तरह का डायग्राम रहेगा हमारे पास इन तीनों पार्टिकल्स की वेलोसिटीज के लिए, या अगर आप केवल इसको इस एक्सिस के अबाउट प्योरली रोटेशनल में अगर कंसिडर कर रहे हो तो हमारे पास क्या रहेगा, ये, अ, v is equals to omega r से जिसकी इस पॉइंट से डिस्टेंस कम रहेगी उसकी वेलोसिटी क्या रहेगी, कम रहेगी, ठीक है। तो 35 का आंसर नंबर रहेगा हमारे पास 1। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 36 पर। क्वेश्चन नंबर 36, क्वेश्चन नंबर 36 में अब अपने पास जो सिचुएशन है उसमें अपने पास, अ, सेक्शन बी है, इसमें से 15 में से आप लोग को क्या करना है, 10 क्वेश्चन अटेंड करने हैं। चलते हैं अपन क्वेश्चन की बात करते हैं। A racing car move towards cliff, uh, sound its horn. The driver observed that the frequency of the sound reflected from the cliff is double that, that of the actual sound of horn. If v is the velocity of sound, the velocity of the car will be. एक रेसिंग कार जो है वो हॉर्न बजाती हुई एक दीवार की तरफ चल रही है या एक चट्टान की तरफ चल रही है। ये ले लेते हैं अपन, ये रही चट्टान, ठीक है। ये हो गई अपने पास एक रेसिंग कार। रेसिंग कार बनाएंगे भाई, ये अपने पास है रेसिंग कार, बढ़िया वाली रेसिंग कार बना देते हैं। ये रेसिंग कार ये कितने से जा रही है अपने पास, let us consider the velocity of car. Velocity of car जिसको अपने को पता करना है वो कितना है, वीसी है, ठीक है। अभी यहां से साउंड इमिट हुई है जिसकी फ्रीक्वेंसी लेस से कितनी है अपने पास, एफ है, तो ये यहां पर पहुंचेगी और इस टाइम पर अभी साउंड, ये जो चट्टान या ये जो अपने पास, अम, सामने जो फ्रंट है या वॉल जो भी अपन इसको बोल रहे हैं, ये ऑब्जर्वर रहेगा। और इस टाइम पर एफ डैश जो फ्रीक्वेंसी यहां पर पहुंचेगी, इस टाइम पर सोर्स क्या आ रहा है, पास में आ रहा है। तो मैं इस फ्रीक्वेंसी की अगर अपन बात करूं तो एफ डैश का जो एक्सप्रेशन रह जाएगा, F dash will be equal to, ये हो जाएगा मेरे पास क्या है, ये हो जाएगा एफ, इधर सोर्स क्या आ रहा है, सोर्स पास में आ रहा है, उसकी वजह से फ्रीक्वेंसी क्या होगी, बढ़ेगी, और सोर्स की वजह से फ्रीक्वेंसी बढ़ने के लिए हमारे पास जो एक्सप्रेशन होता है वो क्या हो जाएगा, वी माइनस क्या हो जाएगा, वीसी। सोर्स की वेलोसिटी या सोर्स की वजह से जो फ्रीक्वेंसी हर्ड रहेगी, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होने के लिए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। अब वापस ये साउंड यहाँ से रिफ्लेक्ट होगी और ये साउंड यहाँ पर पहुंचेगी, तो इधर आपको कुछ एफ डबल डैश साउंड यहाँ पर अपने को सुनने को मिलेगा, या ड्राइवर जो ऑब्जर्व कर रहा है। तो इस टाइम पर अब ये सोर्स हो गया और ये ड्राइवर क्या हो जाएगा, ऑब्जर्वर हो जाएगा, और ऑब्जर्वर अब पास में आ रहा है, उसकी वजह से जो वेलोसिटी इंक्रीज होगी, तो उसके लिए अगर मेरे पास अपन एफ डैश के टर्म में बात करें तो एफ डबल डैश जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, वो ऑब्जर्वर पास में आ रहा है और ड्राइवर कितने से आ रहा है, वीसी से आ रहा है, अपॉन क्या हो जाएगा, we into कितना हो जाएगा, एफ डैश, ये एफ डैश की वैल्यू, ठीक है। इन दोनों इक्वेशंस को कंबाइन करेंगे, एफ डैश की वैल्यू यहाँ पर रखते हैं तो हमारे पास एफ डबल डैश का जो एक्सप्रेशन बनेगा that F double dash that is equal to, ये बन जाएगा मेरे पास क्या, v plus V C upon क्या हो जाएगा, v minus V C into कितना हो जाएगा, एफ। अब अपनों को ये बोला हुआ है कि परावर्तित ध्वनि की आवृत्ति हॉर्न की वास्तविक आवृत्ति की दुगुनी प्रतीत होती है, या double this reflected sound is double of the this frequency. तो इसको मैं अगर लिख देता हूं टू और इसको बोल देते हैं एफ, तो एफ से एफ क्या हो जाएगा, कैंसिल, ठीक है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं मैं तो ये बन जाएगा v plus V C that is equal to, ये बन जाएगा मेरे पास कितना, टू we minus कितना हो जाएगा, टू वी सी। इस v को इधर भेजता हूं, टू वी सी को इधर भेजता हूं तो ये कितना हो जाएगा, three V C that is equal to two V minus V V, तो ये बन जाएगा V C that is equal to कितना हो जाएगा, v upon three. V C will be equal to, velocity of car will be equal to v upon कितना जाएगा, थ्री। तो सिंपल डॉपलर इफेक्ट का अच्छा क्वेश्चन है, ये पैटर्न और ये जो फॉर्मूला है ये कैसे डिराइव किया है, ये आप लोग को क्या कर रखना है, ध्यान रखना है, ठीक है। एक important question, v by three will be the velocity of car, ठीक है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, थर्टी सिक्स के बाद चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पर। थर्टी सेवन, थर्टी सेवन ये बोल रहा है, in YDSE experiment intensity of a point, intensity at a point, at at a point is one by fourth of the maximum intensity, ठीक है। The angular position of that point is, ठीक है। वाईडीएसई प्रयोग में एक बिंदु पर तीव्रता अधिकतम तीव्रता की चार गुना है, सॉरी एक बटा चार गुना है, बिंदु की कोणीय स्थिति क्या होगी, ठीक है। हम लोग जानते हैं इंटेंसिटी वाईडीएसई में जब इंटेंसिटी अगर अपन सेम कंसीडर करते हुए चलते हैं, कुछ नहीं मेंशन कर रखा है और वन बाई फोर ही मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए बोल रखा है, तो आपको यहाँ पर दोनों की इंटेंसिटी सेम कंसीडर करके सॉल्व करना है, ठीक है। तो अगर अपन यहाँ पर देखें मैक्सिमम इंटेंसिटी का कितना है अपने पास, that is one by four, तो ये कितना होता है, I intensity at any point वो कितना होता है, four I naught cos square कितना होता है, फाइव बाई टू। ये अपने पास इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन होता है जब आप दोनों सोर्सेज की इंटेंसिटी क्या कंसीडर करते हो, सेम कंसीडर करते हो, और वो कितना रहेगा अपने पास, ये आई नॉट जो है वो एक सोर्स की इंटेंसिटी है, फोर आई नॉट जो होता है that is the maximum intensity, ठीक है। तो अपने पास I that is equal to ये बन जाएगा I am cos square कितना बन जाएगा ये फाइव अपॉन टू। और आपको ये बोला हुआ है कि this intensity at any point is one by four of the maximum intensity, यानी कि आई की वैल्यू कितनी दे रखी है, I am by four दे रखी है, क्या बात समझ में आ रही है? मैक्सिमम इंटेंसिटी का वन बाई फोर्थ दे रखा है। This four I naught is maximum intensity, कहीं पर भी मिलने वाली है maximum intensity. Under root I one plus under root I two का क्या होता है, होल स्क्वायर, तो दोनों सेम है, तो टू अंडर रूट आई का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा अपने पास फोर आई हो जाएगा। ठीक है, तो I am से हमारे पास I am cancel, cos square की बात करेंगे तो यहाँ पर अंडर रूट करता हूं तो कॉस अपने पास क्या हो जाएगा, five by two, that will be equal to कितना हो जाएगा, one by two. Cos five by two is one by two, यानी कि फाइव बाई टू की वैल्यू जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी अपने को साठ डिग्री मिल जाएगी, सिक्सटी डिग्री। ठीक है, तो cos theta one by two sixty degree, तो यहाँ पर फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी, this will be one twenty degree. One twenty degree के लिए अगर अपन फाइव की बात करें तो रेडियन में कैसे लिखेंगे अपन इसको, ये हो जाएगा तुम्हारे पास two pi by three, two pi by three, two pi by three तुम्हारा फाइव है, तो डेल्टा एक्स की बात करें या पाथ डिफरेंस की बात करें तो टू पाई के लिए क्या लिख सकते हैं अपन, ये हो जाएगा लैम्डा अपॉन कितना हो जाएगा थ्री। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है भाई, two pi that is equal to lambda, अगर अपन बात करें तो फेज डिफरेंस टू पाई का लैम्डा पाथ डिफरेंस के इक्वल रहेगा। अब अपन वाईडीएससी में जानते हैं कि डेल्टा एक्स क्या होता है, d sine theta that is equal to क्या रहेगा, लैम्डा अपॉन थ्री। तो यहाँ पर अगर अपन साइन थीटा की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, लैम्डा अपॉन कितना हो जाएगा थ्री डी, या थीटा की बात करें तो ये इतना बन जाएगा साइन इनवर्स, ये हो जाएगा लैम्डा अपॉन कितना हो जाएगा three d, sine inverse lambda upon three d. तो थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा three sine inverse lambda upon कितना हो जाएगा three d. Thirty seven answer number three. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर। Thirty eight, thirty eight, the particle executing SHM at a point x is equals to a by three, kinetic energy is k. ठीक है, a बटा तीन पर काइनेटिक एनर्जी क्या है, k है, where a is the amplitude. At point x is equals to 2a upon 3, kinetic energy will be. ठीक है, अपने को ये बोल रखा है, पहले तो SHM में काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या होता है, k that is equals to one by two m, ये होता है omega square a square minus क्या रहेगा x square. अपने को ये बोला हुआ है कि x की वैल्यू जब a बटा तीन है तब काइनेटिक एनर्जी कितनी है अपने पास, k है। ठीक है, तो यहां पर बात करें कि मैं बात करता हूं let's say ratio की बात कर लेते हैं। रेशियो की बात करेंगे तो अपने पास क्या हो जाएगा, k2 upon k1 that is equal to, ये तो सारा मामला कैंसिल हो जाना है, इधर हो जाएगा तुम्हारे पास a square minus क्या हो जाएगा x2 का स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा a square minus क्या हो जाएगा x1 का स्क्वायर। X1 की वैल्यू इसने कितनी दे रखी है a बटा तीन, और x2 की वैल्यू इसने टू ए बाई थ्री दे रखी है, तो अपने को काइनेटिक एनर्जी इसके रिलेशन चाहिए k2 पता करना है। ठीक है, k1 की वैल्यू इसने दे दी है k, इधर a square minus x two का स्क्वायर, x2 कितना लिखेंगे इसका स्क्वायर, तो ये बन जाएगा फोर ए स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा नाइन।
Four A square upon nine upon ये हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस ये कितना हो जाएगा ए स्क्वायर अपॉन कितना चल जाएगा नाइन, ठीक है। तो इसको अपन कितना लिख सकते हैं नाइन माइनस फोर, ये हो जाएगा five A square upon nine और ये बन जाएगा हमारे पास कितना नौ माइनस एक आठ ए स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा नाइन, ठीक है। ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, नाइन से नाइन कैंसिल, हमारे पास के टू अपॉन के की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी फाइव बाई एट, या के टू की वैल्यू बोलेंगे तो ये हो जाएगा फाइव बाई एट कितना हो जाएगा K, K two will be equal to five by eight of K, K two five by eight of K, five by eight of K. तो थर्टी एट का आंसर नंबर रहेगा three, five by eight of K. देखो सिंपल क्वेश्चन है, एसएचएम का basic concept, total kinetic energy, किसी भी जगह पर किसी एक्स पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी का expression one by two M omega square A square minus X square. Done. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, थर्टी नाइन पर। थर्टी नाइन, थर्टी नाइन कुछ ऐसा बोल रहा है हम लोग को that if I is the moment of inertia of solid body having alpha coefficient of linear expansion, then change in I corresponding to small change in temperature is। ठीक है, यदि अल्फा रेखीय प्रसार गुणांक वाली ठोस वस्तु का जड़त्व गुण आई हो तो तापमान में सूक्ष्म परिवर्तन डेल्टा टी करने के लिए हमें आई में परिवर्तन होगा। आई के लिए अगर अपन बात करें तो हम लोग देख सकते हैं कि आई अगर बात करें तो proportional to that will be M R square रहेगा, और लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट आपको कितना दे रखा है, अल्फा दे रखा है, ठीक है। तो मैं यहां पर देख सकता हूं mass constant I is proportional to क्या है अपने पास आर स्क्वायर, तो मैं यहां पर लिख सकता हूं delta I upon I that will be equal to क्या रह जाएगा two times of delta R upon क्या रहेगा आर, ठीक है। जिसके अकॉर्डिंग अगर अपन लीनियर थर्मल एक्सपेंशन का कॉन्सेप्ट की बात करें तो डेल्टा आई अपॉन ये हो जाएगा I, this is two, delta R जो रहेगा वो क्या रहता है आर अल्फा डेल्टा टी, ठीक है, अपॉन ये क्या हो जाएगा मेरे पास आर, तो आर से आर कैंसिल, यहां पर मैं डेल्टा आई की बात करूं तो इस आई को इधर भेजता हूं तो ये हो जाएगा टू अल्फा आई इंटू कितना हो जाएगा delta T. Simple thermal expansion का एक simple basic question, moment of inertia पर या टेम्परेचर चेंज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पर effect, that is two alpha I delta T, two alpha I, two alpha I delta T, this will be the answer. 39 का आंसर नंबर रहेगा थ्री। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 40 पर। क्वेश्चन नंबर 40, क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोल रहा है ये, A cylinder of height uh, 20 meter completely filled with water. The velocity of efflux of water through a small hole in the side wall of the cylinder near the bottom is. एक 20 मीटर ऊंचाई का सिलेंडर पूर्णतया पानी से भरा हुआ है, ठीक है, और इसके इसके पैंदे के निकट, पैंदे के निकट यहाँ पर अपन ने क्या किया है, ऐसे एक होल किया है, तो यहाँ से पानी के आने की, पानी निकलने का वेग क्या रहेगा, तो ये कंप्लीटली फिल्ड है और ये हाइट कितनी दे रखी है अपने को, that height is what, h is equals to कितना अपना 20 मीटर है, ठीक है। तो यहाँ से स्पीड ऑफ इफ्लक्स जो है, speed of efflux Torricelli's theorem upon apply करेंगे और v की वैल्यू जो, v का जो एक्सप्रेशन होता है वो क्या होता है, root two G capital H, ठीक है। ये टोरिसेलीज प्रिंसिपल है जो अपन, अपन फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ते हैं। यहाँ पर देखेंगे v will be equals to under root two G की वैल्यू अपने पास 10 और h की वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है 20, 20 इंटू दो चालीस इंटू दस चार सौ under root of four hundred that will be equals to कितना बन जाएगा मेरे पास 20 v 20 metre पर सेकेंड, मीटर प्रति सेकंड में होगा, तो 20 मीटर पर सेकंड। 40 का आंसर नंबर रहेगा 2, ठीक है। ये, ये जो कंटेनर्स फिल्ड होते हैं, वाटर लिक्विड से फिल्ड होते हैं और that height is h, the height up to which liquid is filled, ठीक है। ये टोरिसेलीज प्रिंसिपल है। V is equals to root two H, root two G H कि ये जो वेग रहेगा ये मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु के वेग के क्या रहेगा, बराबर रहेगा, एच ऊंचाई से गिरती हुई वस्तु के वेग के क्या रहेगा, बराबर रहेगा, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर अपन 41 पर। क्वेश्चन नंबर 41 ये बोल रहा है if heat generated in the circuit it depends on resistance, potential difference and resistance, potential difference and time for which current is flown, ठीक है। The error in the measuring above, resistance में जो परसेंटेज एरर है वो अपने पास कितनी है, रेजिस्टेंस में आर में इतना, पोटेंशियल डिफरेंस वी में कितना है अपने पास 3% और टाइम में कितना है 4%। The maximum error in calculating heat will be, heat हम जानते हैं एच क्या होता है, सर्किट में हीट प्रोड्यूस कितना होता है, आई स्क्वायर आर टी, और अगर आपने को ये करंट की टर्म में नहीं चाहिए तो वोल्टेज की टर्म में ये कितना होता है, V square upon R into कितना रहेगा टी, ठीक है। तो अपने को परसेंटेज एरर एच की कैलकुलेट करनी है, तो एच की परसेंटेज एरर तो क्या हो जाएगा, वी का स्क्वायर हो रहा है तो टू इंटू we की परसेंटेज एरर प्लस आर की परसेंटेज एरर और क्या रहेगा टी की परसेंटेज एरर, ठीक है। Errors will always be additive, ठीक है। तो टू, टू तो अपने पास टू, we की परसेंटेज एरर कितनी है अपने पास थ्री, थ्री प्लस आर की परसेंटेज एरर कितनी है दो प्लस टी के लिए कितना दे रखा है चार, तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना तीन दूना छह और चार दस प्लस दो, तो ये हो जाएगा दस और दो ट्वेल्व परसेंट। तो रिजल्ट अपना बनना है कितना ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। ट्वेल्व परसेंट फोर्टी वन का आंसर नंबर रहेगा three, twelve percent will be the result. The error in the उष्मा की गणना में अधिकतम त्रुटि कितनी रहेगी बारह प्रतिशत, जहां पर वोल्टेज के लिए अपने को कितना दे रखा है विभवांतर के लिए तीन प्रतिशत, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, फोर्टी वन के बाद अपन चलेंगे फोर्टी टू पर।
A vessel has 6 kg of oxygen of pressure P and temperature 400 Kelvin. A small hole is made in it so that oxygen leaks out. ठीक है, okay. How much oxygen leaks out of if the final pressure is, uh, P by 2 and temperature is 300 Kelvin? How many, how much oxygen leaks out पूछा हुआ है। तो पहले तो अपन यहाँ पर देख लेते हैं P V is equals to N R T के according M upon capital M ये हो जाएगा आर टी। ठीक है, सारा मामला इधर उधर शिफ्ट करें, केवल आर छोड़ें तो आपके पास P V capital M upon small m into T that will be equal to R, और ये क्वांटिटी जो है वो हमेशा क्या बनी रहनी है, कांस्टेंट बनी रहनी है, कुछ भी हो जाए। ठीक है, क्योंकि आर क्या है, यूनिवर्सल ग्रेस कांस्टेंट है। तो जो भी कंडीशन है उसमें अगर अपन चलते हैं तो P one V one M one upon small m one into क्या हो जाएगा T one that is equal to P two V two M two upon ये हो जाएगा मेरे पास स्मॉल एम टू इंटू क्या हो जाएगा टी टू। इधर प्रेशर क्या है पी, वॉल्यूम वेसल का वॉल्यूम we maintained है, आगे एम कितना है, एम मोलर मास है और ऑक्सीजन की ही बात हो रही है तो मोलर मास भी सेम ही बना हुआ है। पहले एम कितना था तुम्हारे पास स्मॉल, पहले कितना है 6 ग्राम है, और पहले का टेम्परेचर कितना दे रखा है तुम लोग को 400 केल्विन दे रखा है। आगे अब जो प्रेशर है वो कितना हो रहा है पी बाई टू, वॉल्यूम की वेसल का वही है, केवल छेद किया गया है, इनटू अब अपने पास एम जो है वो ऑक्सीजन ही है तो m by two upon small m, अब जो मास बचा हुआ है ये बचा हुआ मास है, इनटू अब जो टेम्परेचर है वो कितना है अपने पास, टेम्परेचर is कितना 300। ठीक है, तो यहां से V M P, P V M सारे कैंसिल। इधर बात करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा तीन दूना छह, एक दो जीरो दोनों कैंसिल इधर, ठीक है, तीन दूना छह ये नीचे आएगा तो यहाँ पर तीन दो और ये छह भी क्या हो जाएंगे कैंसिल हो जाएंगे, और एम टू जो बचेगा वो कितना बन जाएगा मेरे पास 4। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो 4 gram will be the mass which will be left in the container. और अपने को पूछा हुआ है how much oxygen that leaks out, तो 6 ग्राम में से 4 ग्राम क्या है बची हुई है, तो लीक कितनी हुई है 2 ग्राम ऑक्सीजन यहां से जा चुकी है। ठीक है, तो 42 का आंसर रहेगा answer number 2, that 2 gram oxygen will leak out. Are you getting this point? एक सिंपल क्वेश्चन, ये वाला मामला आप हमेशा किसी भी केस में अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट के बराबर होती है। चलो 42 के बाद चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 43 पर। 43, 43 जो बोल रहा है वो ये है, क्या है? Three rods are made of same material and having the same cross section has been joined as shown in figure. Each rod of the same length, left and right ends are kept at 0 degree and 90 degree respectively. The temperature of the junction of the three rods will be. यहाँ पर अपने पास समान पदार्थ से बनी हुई एक समान तीन छड़े हैं और जिनके ताप चित्रानुसार बनाए गए हैं, ठीक है, ताप चित्रानुसार रखे हुए हैं। अपने को इस जंक्शन का, इस संधि का ताप बताना है।
तो ये बिल्कुल करंट के हिसाब से सॉल्व करना है। इधर हाई टेम्परेचर, ये इधर low temperature, high temperature to low temperature heat flow, flow होगा, हीट करंट H1 इधर आ रही है, लेस से हीट, हीट करंट H2 इधर आ रही है, और यहाँ से हीट करंट H3 जो है वो इधर की तरफ जा रही है। तो इस पर KCL अगर अप्लाई करें तो हम लोग देख सकते हैं that H1 plus H2 बराबर क्या हो जाएगा मेरे पास H3। ठीक है, अब इसके लिए K A upon L, K A upon L, law of thermal conductivity use कर रहे हैं, हीट करंट जो होता है K A upon L delta T, delta T इस रॉड के लिए कितना है 90 माइनस कितना रहेगा T, प्लस इस रॉड के लिए, इसके लिए भी आइडेंटिकल है के ए अपॉन एल, और ये कितना रह जाएगा तुम्हारे पास 90 minus T, that is equal to, इस रॉड के लिए लिखेंगे तो आइडेंटिकल है के ए अपॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा एल, इधर से टी, इधर क्या है जीरो, तो ये हो जाएगा T minus zero, high temperature minus low temperature. K upon L से के अपॉन एल से के अपॉन एल कैंसिल, इधर बन जाएगा तुम्हारे पास 90 और 90, 180 माइनस का कितना हो जाएगा 2t बराबर इधर कितना बच जाएगा t। इसको इधर भेजता हूं तो मेरे पास बन जाएगा 3t that will be equal to कितना हो जाएगा 180, जिसकी वजह से t की वैल्यू आ जाएगी कितनी अपने को 60 डिग्री। क्या बात समझ में आ रही है? T की वैल्यू 60 डिग्री हम लोग को मिलेगी। आंसर नंबर रहेगा हमारे पास कितना T, the temperature of the junction will be 60 degree. Done, simple question, interesting मामला। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पर। 44, 44 जो बात कर रहा है, a rectangular loop have side sliding connector PQ of length R, R and resistance, uh, R ohm, ठीक है, and it is moving with speed as shown, ठीक है। The setup is placed in uniform magnetic field going into the plane of the paper. Magnetic field किधर है? अंदर की तरफ है यहाँ पर, ठीक है। The three currents I1, I2 and IR. I1, I2, ये रहा तुम्हारे पास I1, ये रहा तुम्हारे पास I2। कहने का मतलब इसमें जो जाएगी वो I1 है, इसमें जो जा रही है वो कितनी है अपने पास I2 है, और ये जो है ये कितनी है तुम्हारे पास I है। इसकी वैल्यू पता करनी है। प्लेस्ड इन है uniform, uniform magnetic field which is inward. यहां पर अगर अपन देखें तो V इधर की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, पॉजिटिव टर्मिनल रहेगा ऊपर, तो this P terminal will be positive, this will be negative, ठीक है। और रॉड का रेजिस्टेंस कितना अपने पास R, तो ये इक्विवेलेंट सर्किट अगर अपन बनाए तो इक्विवेलेंट सर्किट अगर अपन देखें तो ये कितना हो गया, इधर रेजिस्टेंस कितना है ये वो अपना उधर वाला टू आर रेजिस्टेंस। इधर की बात करें तो इस रॉड का रेजिस्टेंस कितना है आर है, तो ये कितना है आर। इधर बात करें पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर की तरफ तो ये रहेगा अपने पास पॉजिटिव टर्मिनल, इधर नीचे की तरफ क्या रहेगा नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। और ये इधर वापस कितना आ जाएगा अपने पास, ये कितना है अपने पास टू आर।
ठीक है, इसकी अगर अपन बात करें तो ये रॉड इधर की तरफ मूव कर रही है और इस ई की अगर अपन वैल्यू बोले, ई की वैल्यू अगर अपन बोले तो कितना होगा वो, मैग्नेटिक फील्ड बी, वेलोसिटी कितनी है अपने पास बी, लेंथ कितनी दे रखी है अपने को, length is L and resistance is R, velocity इसकी वी है, तो ये कितना होगा बी वी एल। ठीक है, अब बस अपने को ये वाली करंट पता करनी है आई, ये वाली करंट क्या है अपने पास I one और ये वाली करंट क्या है अपने पास आई टू। तो ये टू are और ये टू are दोनों कौन है, किसमें है, पैरेलल में है। तो पैरेलल में तो टू are और टू are का पैरेलल कॉम्बिनेशन कितना हो जाएगा आर, और अपना जो सर्किट हो जाएगा ये सर्किट सिंपली ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा। इधर क्या लग रहा है तुम्हारे पास, ये लग रहा है अपने पास आर, इधर लग रहा है हमारे पास कौन, ये हो जाएगा बी वी एल, और इधर हो जाएगा मेरे पास कितना, ये हो जाएगा अपने पास आर। यहां से अगर मैं करंट I की बात करूं तो करंट I, ये दोनों आर और आर किसमें जाएंगे, सीरीज में हो जाएंगे, तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, I will be equal to B V L upon क्या हो जाएगा तुम्हारा टू are. ये तो हो गई आई। अब यहां पर देखें तो आई इन दोनों रेजिस्टेंस में डिवाइड हो रही है, दोनों रेजिस्टेंस में डिवाइड हो रही है, दोनों रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या है, सेम है, तो करंट डिवीजन क्या होगा, इक्वल होगा। तो I one और आई टू की वैल्यू जो रहेगी I one that is equal to I two, दोनों बराबर रहेगी, और ये कितनी रहेगी, आई बाई टू रहेगी। आई बाई टू क्यों, क्योंकि ये दोनों तरफ क्या होगी, डिवाइड होगी। तो ये हो जाएगा बी वी एल अपॉन कितना हो जाएगा फोर are. आई की value B V L upon कितना हो जाएगा टू are, matching कर रहा है। I one I to की वैल्यू हो जाएगी B V L upon four R. ये हो जाएगा आपका कौन सा ऑप्शन नंबर वन। तो 44 का आंसर नंबर रहेगा हमारे पास वन, फोर्टी फोर वन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 45 पर। डन 45 ये बन रहा है हमारे पास कितना, if F vector is this is applied over a particle which is displaced from origin to the point R vector is this, then work done will be. ठीक है, ये अपने पास एफ वेक्टर है, ये अपने पास आर वेक्टर है, this is final position vector, और जीरो जीरो से अपन कहाँ है शुरू, शुरू हुए हैं, तो अपन देख सकते हैं force that is equal to dot product अपने को करना पड़ेगा। This is 5, ये बन जाएगा मेरे पास I cap plus three J cap, displacement vector zero zero से अपन यहां तक आए हैं तो ये फाइनल पोजीशन ही जो क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा टू आई माइनस कितना हो जाएगा J, work done force dot displacement F dot S, ये हो जाएगा पांच दूना दस माइनस का हो जाएगा ये कितना तीन, तो this will be plus seven कितना हो जाएगा joule, plus seven joule, plus seven joule will be the answer of question number 45, plus का सेवन जूल। ओके 45। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 46 पर। 46, 46 भी क्या बोल रहा है अपने को, the inner and outer radius of the spherical capacitor are 50 centimeter and 60 centimeter respectively. The dielectric constant is 6 is filled in it, its capacity will be.
फैराड यानी कि कैपेसिटेंस अपने को कैलकुलेट करनी है। एक गोलाकार संधारित्र की आंतरिक तथा बाह्य त्रिज्याएं क्रमशः 50 सेंटीमीटर तथा 60 सेंटीमीटर हैं और उनके मध्य 6 परावैद्युतांक का परावैद्युत भरा हुआ है। इसकी धारिता क्या होगी? ठीक है, धारिता ये फेराड, फेराड है, फेराडे नहीं है, फेराडे तो चार्ज की यूनिट होती है। ठीक है, this will be farad. ठीक है, इतना आप समझते ही हैं। Faraday is largest unit of charge, 96,500 coulomb. तो Faraday is unit of charge, farad is unit of capacitance. चलाते हैं, अपने पास स्फेरिकल कैपेसिटर है। स्फेरिकल कैपेसिटर की कैपेसिटेंस का एक्सप्रेशन क्या होता है? ये होता है 4 पाई एप्सिलॉन not, ये रहता है हमारे पास R one R two upon क्या होता है R two minus R one. ठीक है, higher radius minus lower radius. और जब अपन ने डाइलेक्ट्रिक फील्ड करके रखा हुआ है तो ये यहाँ पर एप्सिलॉन आर और आ जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो कैपेसिटेंस अपने को कैलकुलेट करना है। Values 4 pi epsilon naught, epsilon R की वैल्यू कितनी हो गई है 6। ठीक है, यहां पर चलाएंगे इधर आर वन are to कितना हो जाएगा, ये 50 सेंटीमीटर है तो मैं कितना लिख सकता हूं 0.5 इंटू 60 सेंटीमीटर कितना है 0.6, higher minus lower, this will be 0.6 minus कितना हो जाएगा 0.5। कोई दिक्कत इसमें नहीं। और हम लोग जानते हैं 1 upon four pi epsilon naught is equals to nine into ten raise to power K की value one upon four pi epsilon naught is nine into ten raise to power nine. तो ये फोर पाई एप्सिलॉन not है तो मैं इसको यहां से तो हटा देता हूं और नीचे मैं इसकी वैल्यू रख देता हूं nine into ten raise to power कितनी हो जाएगी nine. One upon four pi epsilon naught that is equals to nine into ten raise to power nine, तो four pi epsilon naught will be equals to one upon nine into ten raise to power nine. तो बस इसको सॉल्व कर देते हैं। ये छह अपॉन नौ इंटू दस की घात कितना हो गया, ये नौ इंटू ये हो जाएगा पॉइंट पांच इंटू पॉइंट छह अपॉन क्या हो जाएगा मेरे पास पॉइंट एक, ये से पॉइंट से पॉइंट गया। ठीक है, अगर मैं बात करूं पॉइंट फाइव तो पॉइंट फाइव का मतलब ये वन बाई टू, ये हो जाएगा मेरे पास कितना पॉइंट फाइव को मैं लिख सकता हूं this is one by two, और इस one by one by two को वन बाई टू को मैं सिक्स से अगर कैंसिल करूं तो ये कितना हो जाएगा थ्री, थ्री से मैं नौ को कैंसिल करूं तो ये कितना हो जाएगा थ्री, और थ्री से इस सिक्स को कैंसिल करूं तो ये कितना हो जाएगा टू। तो ये बनना चाहिए two into ten raise to power minus nine farad. कितना बनेगा two into ten raise to power minus nine farad. ठीक है, two into ten raise to power minus nine farad. Forty six का आंसर नंबर हो जाएगा अपने पास कितना one, two into ten raise to power minus nine farad. Done. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पर। Question number forty seven, question number forty seven क्या बोल रहा है अपने को? ये कुछ भी कुछ बोल रहा है। Boat covers certain distance between two spots in a river taking t1 times going downstream and t2 times going upstream. What will be the time taken by boat to cover the same distance in still water? एक नाव t1 घंटे में धारा की दिशा धारा की दिशा में माना ये अपने को क्या दूरी तय करनी है, x दूरी तय करनी है। X दूरी तय करते हैं तो धारा की दिशा में जो प्रभावी वेग होता है वो तैराक का वेग प्लस क्या होता है, रिवर की वेलोसिटी। ठीक है, तो T1 की वैल्यू अगर मैं बोलूं तो T1 कितना हो जाएगा, x बटा कितना हो जाएगा, v plus कितना हो जाएगा, VR, क्योंकि नदी की दिशा में जब तैरते हैं तो पृथ्वी के सापेक्ष ये वेग बनेगा। ठीक है, डाउन स्ट्रीम में relative velocity with respect to earth क्या होगा, v plus VR। V is the swimming velocity of man, VR is the river velocity. उसी तरह से जब अपन अपस्ट्रीम में आ रहे होते हैं तो सेम डिस्टेंस अपने पास ये है, और अपस्ट्रीम में विद रेस्पेक्ट टू अर्थ जो वेलोसिटी रहेगी that will be v minus कितना हो जाएगा VR, और इधर ये सेम डिस्टेंस अपने पास कितनी है x। तो इधर T2 की अगर मैं बात करूं तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास x upon, ये बन जाएगा मेरे पास v minus कितना हो जाएगा VR। ठीक है, अब अगला इश्यू ये है कि अपने को सेम टू सेम मामला क्या करना है, जब रिवर फ्लो नहीं हो रही हो तो फिर किससे आओगे तुम, केवल और केवल v से आओगे, और ये अपना t है तो ये x upon कितना हो जाएगा, ये v हो जाएगा। ये अपने को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो t की वैल्यू पता करनी है तो मैं t1 और t2 को अगर एडजस्ट करूं तो इस v plus VR को मैं उधर ले जाता हूं, v plus VR that will be equal to क्या हो जाएगा, x upon t1। उसी तरह से इधर v minus VR इसको मैं लिख सकता हूं x upon कितना हो जाएगा ये t2, ये बन जाएगा मेरे पास कौन, v minus VR that is x upon क्या बन जाएगा, x upon, इसको बोल सकते हैं अपन क्या, t2। ठीक है, x upon v की वैल्यू अपने को क्या करनी है, पता करनी है, तो मैं इन दोनों को क्या कर देता हूं, ऐड कर लेता हूं। इन दोनों इक्वेशंस को मैं ऐड करूंगा तो VR से VR क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि मुझे x upon v की वैल्यू पता करनी है। तो एडिंग इक्वेशन 1 एंड 2 क्या हो जाएगा, VR से VR cancel, इधर बन जाएगा 2v that is equal to क्या हो जाएगा, x upon t1 plus x upon क्या बन जाएगा t2। क्या बात समझ में आ रही है? या मैं यहाँ पर 2v और इधर से क्या कर लेता हूँ, x common ले लेता हूँ, t1 t2 का एलसीएम लेता हूँ, तो ये हो जाएगा t1 t2, इधर चला जाएगा तुम्हारे पास t2, इधर चला जाएगा तुम्हारे पास कौन, t1। अपने को x upon v की वैल्यू पता करनी है तो x upon v that will be equal to x upon v, इधर जाएगा तुम्हारे पास 2 t1 t2 upon क्या हो जाएगा t1 plus t2। X upon v that will be equal to the time taken now in still water. ठीक है, तो स्टिल वाटर में हमारे पास वैल्यू टाइम कितना लगेगा, two T one T two upon T one plus T two. एक बढ़िया क्वेश्चन, एक simple question, two T one T two upon क्या रहेगा, T one plus T two, कितना समय लगेगा। ठीक है, तो 47 का आंसर नंबर अपना कितना हो जाएगा, 3, two T one T two upon T one plus T two. चलते हैं अपन 48 पर। 48 क्या बोल रहा है अपने को, आ, ये बोल रहा है कि ऐसा, the velocity of two steel balls before the impact are shown. If after head on impact the velocity of ball B is observed to be 3 meter per second to the right, ये रहेगा लेफ्ट, ये रहेगा अपना राइट।
The coefficient of restitution is, टक्कर से पहले दो स्टील गेंदों की वेग चित्रानुसार दिए गए हैं। टक्कर के बाद बी का वेग दाईं ओर, बाईं, दाईं ओर तीन मीटर प्रति सेकंड प्रेक्षित होता है, तो प्रत्यावस्थान गुणांक का मान होगा। ठीक है, एक तो पहले डायरेक्शन लगा देते हैं। इधर वाली डायरेक्शन अपनी क्या है, पॉजिटिव, और इधर वाली डायरेक्शन क्या रहेगी मेरी, नेगेटिव। ठीक है, टक्कर के बाद की बात यह है कि मैं वी ए को वी ए लिख देता हूं। ठीक है, और ये जो मेरे पास है ये कौन है, बी है, तो बी की वेलोसिटी आपको टक्कर के बाद में इधर की तरफ दी हुई है, और वी ए अगर नेगेटिव हुआ तो आंसर नेगेटिव आ जाएगा। ये तीन मीटर पर सेकंड है, तीन मीटर पर सेकंड। ठीक है, मास इनके अपने को दे रखे हैं। मोमेंटम कंजर्वेशन अगर अप्लाई करते हैं तो मोमेंटम बिफोर कॉलिजन ये इधर की तरफ है, तो ये बन जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स इंटू क्या हो जाएगा चार। कौन चल रहा है ये, पॉजिटिव। ये बन जाएगा मेरे पास कौन, इधर, ये इधर की तरफ है इसका मोमेंटम, तो ये हो जाएगा माइनस में, इधर बन जाएगा ये कितना जीरो पॉइंट फोर इंटू कितना हो जाएगा ये टू। क्या बात समझ में आ रही है? This is in negative direction. आगे वापस से बात करते हैं, इसका मास कितना है, ये अपने पास 0.6 इंटू वेलोसिटी कितनी है अपने पास वी ए, ये पता करना है। और ये जो है इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में दे रखी है, तो इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा प्लस मास कितना है 0.4 इंटू कितना हो जाएगा ये तीन। ठीक है, सिंपल कैलकुलेशन है। एक तो आप ये सारे पॉइंट जो हैं ये हटा देते हैं, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, सारे पॉइंट गए। ये बन जाएगा मेरे पास कितना चौबीस माइनस कितना हो जाएगा चार दूना आठ, that is equal to ये हो जाएगा सिक्स वी ए प्लस कितना हो जाएगा ये चार तरी बारह। ठीक है, तो इक्वेशन अगर अपन देखेंगे तो सिक्स वी ए बारह को उधर सब्ट्रैक्ट करेंगे, चौबीस माइनस आठ सोलह, सोलह माइनस क्या हो जाएगा सोलह माइनस का बारह, तो ये बन जाएगा कितना चार। और वी ए की वैल्यू कितनी आ रही है तुम्हारे पास आ रही है ये कितनी चार बटा छह, जिसको अपन लिख सकते हैं दो बटा तीन, और ये वैल्यू प्लस में ही आ रही है, तो ये भी इधर ही जा रहा है, कितने से जा रहा है दो बटा तीन से इधर जा रहा है, दोनों ऑब्जेक्ट एक ही साइड में जा रहे हैं। कोएफिशिएंट ऑफ रिस्टिट्यूशन क्या होता है, टक्कर के बाद पिंडों का सापेक्ष वेग या रिलेटिव वेलोसिटी आफ्टर कॉलिजन। ठीक है, सापेक्ष चाल की बात करें तो रिलेटिव स्पीड आफ्टर कॉलिजन, तो ये दोनों ये तीन से जा रहे हैं, ये दो बटा तीन से जा रहे हैं, तो इनकी रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी that will be three minus कितना हो जाएगा, दोनों एक ही डायरेक्शन में, तो V one minus V two, T ये कितना हो जाएगा टू बाई थ्री। ठीक है, and relative speed before collision, before collision इनकी रिलेटिव स्पीड कितनी है चार से और छह, चार और दो से पास में आ रहे हैं, तो V one plus V two, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास छह। क्या बात समझ में आ रही है? Coefficient of restitution, relative speed after collision and relative speed before collision. ठीक है, तो ये दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो रिलेटिव स्पीड आफ्टर कॉलिजन तीन माइनस दो बटा तीन, before collision that is V one plus V two six, ठीक है। तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, इधर देखते हैं, तीन तीन नौ माइनस दो बटा तीन और छह, इतना हो जाएगा अठारह, तो ये बन जाएगा सेवन अपॉन कितना बन जाएगा eighteen, seven upon eighteen will be the answer, seven upon eighteen. इसका आंसर नंबर रहेगा फोर्टी एट का वन, सेवन अपॉन एटीन। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसमें मोमेंटम कंजर्वेशन और कोएफिशिएंट ऑफ रिस्टिट्यूशन अपन ने दोनों यूज किया, इनइलास्टिक कोलिजन की कंडीशन है ये अभी अपने पास सेवन अपॉन एटीन। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, question number forty nine, question number forty nine. 49 अपने को कुछ ये बोल रहा है, a mixture consist of two radioactive materials A1 and A2, half lives of 27 second and 10 second respectively. A1 की हाफ लाइफ जो दे रखी है, A1 कितने का है, 20 सेकंड का है, ठीक है, और A2 की हाफ लाइफ कितनी दे रखी है अपने को, 10 सेकंड दे रखी है। Initially the mixture has 40 gram of A1 and 160 gram of A2. The amount, uh, amount of the two in the mixture will become equal after. अच्छा, तो पहले पहले ये सब कंडीशन दे रखी है और अपने को ये बताना है कि कितने समय पश्चात मिश्रण में दोनों की मात्रा क्या हो जाएगी, समान हो जाएगी। तो हम लोग जानते हैं मास पर भी यही रूल लगेगा, हम लोग के पास फाइनल मास जो होना चाहिए वो दोनों का क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो फाइनल मास के लिए क्या लिख सकते हैं, एम नॉट, ठीक है, M naught of A upon two to the power small T upon क्या हो जाएगा, टी ए, और उसी तरह से इधर क्या हो जाएगा, M naught of B upon क्या हो जाएगा, two to the power small T upon कितना हो जाएगा, टी बी, ठीक है। वैल्यूज पुट कर देते हैं और सॉल्व करेंगे। इधर M naught of A, A का कितना बन रहा है, ए का मास ए वन, ए वन का मतलब ए हो जाएगा अपने पास, इसका 40 ग्राम है शुरू में, upon two to the power T, और ए के लिए अगर अपन देखें तो ए वन कितना टाइम है, this is 20, that is equals to, इधर कितना है तुम्हारे पास ए टू का, ये बन जाएगा कितना है 160, इधर चलेंगे तो ये कितना चल रहा है तुम्हारे पास two to the power T upon ये कितना है अपने पास 10 सेकेंड है, ठीक है। तो 40 160 का कितना बनेगा ये 4, 40 0 0 4 चौक 16, इसको मैं ऊपर भेजता हूं तो ये बनेगा मेरे पास two to the power T upon 10, और नीचे बन रहा है तुम्हारे पास कितना two to the power T upon 20, तो इसको ऊपर भेजेंगे तो ये क्या बन जाएगा माइनस ऑफ टी अपॉन कितना बन जाएगा 20, इसको ऊपर भेजेंगे तो ये बनेगा, और इधर कितना चल रहा है तुम्हारे पास, इसको भेजा उधर two to the power T upon 10, इसको भेजा ऊपर तो minus of T upon 20, ये बन जाएगा हमारे पास 4, जिसको टू टू the power कितना लिख सकते हैं अपन 2। तो बेसिकली अपने पास सिचुएशन ये बन गई है, कंपेयरिंग बोथ the sides, तो T upon 10 minus T upon कितना हो जाएगा 20, T upon 20 that will be equal to 2, comparing powers, ठीक है। टी अपॉन 10 में से टी अपॉन 20 अगर अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना बनेगा T upon 20 that is equal to कितना हो जाएगा 2, और टी is equal to अपने पास कितना बन जाएगा 40 सेकंड, ठीक है। तो कैलकुलेशन के, के अकॉर्डिंग अपने पास 40 सेकंड इसका रिजल्ट आएगा। ये 20 एलसीएम, 2 एक, तो टी अपॉन ट्वेंटी, ठीक है, forty seconds, forty second, forty nine का आंसर रहेगा हमारा फोर्टी सेकेंड्स। डन। तो चलते हैं अपन फोर्टी सेकेंड्स क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पर, और फिफ्टी ये बोल रहा है कि हमारे पास कुछ सिचुएशंस ऐसी दे रखी हैं। A circular loop of radius r carries current I, ठीक है, another circular loop of radius r small that is less less than capital R। ऐसा एक अपने पास क्या है, एक सर्कुलर लूप है, इसकी रेडियस कितनी दे रखी है अपने को, ये दे रखी है अपने को कितनी, दैट इज कैपिटल आर, ठीक है। एक circular loop of small r carries a current small i, इसमें स्मॉल आई रखा हुआ है, ठीक है, and it is placed at the centre of larger loop. The planes of two circles are right angle to each other. अच्छा, इसका प्लेन ऐसा है तो जो दूसरा वाला छोटा वाला जो है उसका प्लेन अपने पास लेसे राइट एंगल है, तो ये ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, और इसकी रेडियस अब अपने पास कितनी हो गई है, स्मॉल आर हो गई है, right angle. Find the torque acting on the smaller loop. तो इसमें कितनी करंट फ्लो हो रही है, बड़े वाले में लेस से कितनी करंट फ्लो हो रही है अपने पास, कैपिटल आई करंट फ्लो हो रही है। छोटे वाले में कितनी करंट फ्लो हो रही है, लेस से ये कितनी फ्लो हो रही है, स्मॉल आई करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अपने को यहाँ पर देखना है कि इसकी वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड किधर रहेगा, आउटवर्ड डायरेक्शन में रहेगा। तो इस जगह पर अपने पास आउटवर्ड डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड रहेगा, किसकी वजह से, जो बड़ा लूप है उसकी वजह से। ये रहेगा बी, बी की वैल्यू एक सर्कुलर कॉइल है, सर्कुलर कॉइल की वजह से mu naught N I upon क्या रहेगा, टू आर, जिसमें अपने पास एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, तो बी की वैल्यू हो जाएगी म्यू नॉट आई अपॉन कितना रहेगा हमारे पास टू आर। ये हो जाएगा मैग्नेटिक फील्ड। अब अपने को ये पता है कि ये लूप, ये वाला जो लूप है वो ऐसे रखा हुआ है और इसके यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड ऐसे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है, तो इस पर टॉर्क एक्ट करेगा और टॉर्क क्या करेगा, वो इसको मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में अरेंज करने की टेंडेंसी रखेगा। और जो टॉर्क लगता है वो टॉर्क क्या लगता है, उसका एक्सप्रेशन अपन जानते हैं क्या होता है, बिना sine theta, B I N A क्या रहेगा, sine theta. Tau is equals to N M cross B, और इसको अगर अपन सॉल्व करें तो ये कितना रहेगा, B I N A sine theta. B is the magnetic field. Torque की बात करें तो बी मैग्नेटिक फील्ड है, अभी वैल्यू पुट करेंगे। इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है, इसमें स्मॉल आई करंट फ्लो हो रही है, इसमें टर्न कितने हैं, एक टर्न है, इसकी रेडियस कितनी दे रखी है, स्मॉल आर, तो इसका एरिया हो जाएगा पाई स्मॉल आर का स्क्वायर साइन। अभी ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो इसका एरिया वेक्टर रहेगा इधर की तरफ और यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर किधर है, इधर की तरफ। तो साइन में एंगल कितना बन रहा है तुम्हारे पास, साइन ये हो गया तुम्हारा 90। तो अपने पास टॉर्क की जो वैल्यू रहेगी, this torque will be equals to B की वैल्यू अभी रखेंगे, बी पाई ये हो जाएगा मेरे पास आई स्मॉल आर का स्क्वायर। और अगर अपन टॉर्क की बात करें तो अब मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू पुट कर देते हैं तो कितना हो जाएगा मेरे पास, बी की वैल्यू म्यू नॉट, तो म्यू नॉट पाई तो पाई स्मॉल आई इंटू हो जाएगा कौन अपना कैपिटल आई स्मॉल आर का स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा टू आर। एक बढ़िया question, mu naught pi I small I capital R square upon कितना हो जाएगा two R. Mu naught mu naught pi I I R square upon क्या रहेगा, टू आर, ठीक है। तो ये हो जाएगा म्यू नॉट, पचास का आंसर हो जाएगा थ्री, और कोई ऑप्शन आई आई, इसमें पाई नहीं आ रहा है, देर इज नो पाई, तो ये भी नहीं बनेगा, इधर पाई नीचे आ रहा है, ये नहीं बनेगा, इसमें म्यू नॉट आई आई, इसमें भी पाई नीचे ही आ रहा है, ठीक है, तो इधर टू आ रहा है, तो हमारे पास रिजल्ट रहेगा पचास का, पचास का आंसर नंबर रहेगा थ्री, ठीक है। एक बढ़िया क्वेश्चन है, torque and magnetic field both we have discussed, tau is equals to B ना साइन थीटा, तो पचासवें का आंसर रहेगा तीन।